बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत Abaya. तो इस Abaya की कटिंग और stitching आज हम सीखेंगे। आप इसे Apple Cut abaya भी कह सकते हैं या फिर butterfly abaya भी कह सकते हैं। तो इस Abaya को नॉर्मली जो है वो सिक्सटी विद के फैब्रिक में बनाया जाता है, लेकिन आज मैं आपको इसे जो कम विद वाला जो फैब्रिक होता है फोर्टी टू वाला, उसमें किस तरह से आप बना सकते हैं वो मैं आपको सिखाऊंगी। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं इस Abaya की कटिंग और stitching. लेकिन इसे सिखाने से पहले मैं आपको इसकी ड्राफ्टिंग सिखाऊंगी पेपर पे, ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए। तो आपको देखिए कपड़े को इस तरह से रख लेना है, फोल्ड करके लंबाई में हम इस तरह से रखेंगे। समझ लीजिए कि आपका कपड़ा है, फोर फोल्ड करके आपको रखना है इस तरह से। और ये जो विद वाला हिस्सा रहेगा यहाँ पे हमारी फोल्डिंग रहेगी और यही हमारा शोल्डर और स्लीव्स भी साथ में रहेगा। तो आपको इसकी लंबाई जो है वो थर्टी से थर्टी थ्री तक रखना है। उसके बाद जो लेंथ है आप अपने Abaya की रखिए जितनी आपको रखनी, फिफ्टी फाइव टू फिफ्टी सिक्स। उसके बाद जो मेन चीज़ हमारी है ये चौड़ाई हो जाती है। यहाँ से जो है हम नेक ड्रॉ कर लेंगे। तो नेक यहाँ पे हम जो फ्रंट भी रखेंगे और बैक भी रखेंगे, और लेकिन जो ये हमारी लंबाई रहेगी हमारी स्लीव्स रहेगी, यहाँ पे हम गोलाई का निशान लगा लेंगे। उसके बाद में जैसे आप ड्रेस की कटिंग करते हैं, जिस तरह से आप आर्म होल की यहाँ पे ड्राफ्टिंग करते हैं और उसके बाद में आप अपना जो है हिप का हिस्सा रखते हैं, कमर का रखते हैं, वो सब आप इसमें हल्का सा ड्रॉ कर लेंगे। लेकिन हमें जो है इस पर कटिंग बिल्कुल नहीं करनी है। बस हमारा जो हिप वाला हिस्सा रहेगा उससे हमें जो है वो सेवन इंच नीचे की तरफ आना है और सेम सेवन इंच हम बाहर की तरफ भी आ जाएंगे, यानी हमें चौड़ाई में भी बढ़ा लेना है यहाँ पे। बस यही मेन है इसके अंदर। तो हम यहाँ पे सेवन इंच एक्स्ट्रा यहाँ पे बढ़ा लेंगे और फिर इसी पॉइंट से हमने जो हमारी स्लीव्स की गोलाई मार्क की थी वो हम जॉइंट करेंगे। और जॉइंट करने के लिए हमें इस तरह से राउंड थोड़ा शेप देना होगा। तो आप इस शेप को देख लीजिए, सेम ऐसे ही शेप हम फैब्रिक पर भी देंगे। उसके बाद में नीचे आपको जितना रखना है उतना रखने के बाद में यहाँ से हम इसे सीधा कर देंगे। तो नीचे भी आपको बहुत ज़्यादा कम नहीं रखना, वरना चलने फिरने में आपको परेशानी हो जाएगी। और लास्ट में हम राउंड शेप देंगे। तो बस ये जो है इसकी ड्राफ्टिंग है इस तरह से। और आगे की तरफ स्लीव्स में हम यहाँ पे थोड़ा सा एक कफ की तरह पट्टी लगाने वाले हैं, बाकी इसमें कोई कटिंग नहीं है। बहुत ही ज़्यादा जो आसान तरीका है इसका इस तरह बनाना। तो आपको जो है ये स्लीव्स भी अपने हिसाब से रखना है। तो मैं यहाँ पे दो इंच चौड़ा जो है वो लगाऊंगी। तो इस Abaya को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे बटर क्रैप का फैब्रिक लिया है और ये पाँच मीटर है, क्योंकि इस फैब्रिक की जो विद है वो फोर्टी टू है और जब विद कम है तो हमें जो है ज़्यादा कपड़े की यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन इस कपड़े का Abaya जो है बहुत ही खूबसूरत बनता है। अगर आपके पास जो है सिक्सटी विद का कपड़ा है तो इसमें जो है कम लगेगा। तो इस कपड़े को जो है कटिंग करने के लिए हमें इस तरह से फोल्ड करना होगा। देखिए अब आपको मैं इसकी विद दिखा देती हूँ, ये बहुत ही कम है। तो हमें जो है यहाँ पे डायरेक्ट कटिंग करनी होती है, तो जिसके लिए हमें ज़्यादा विद वाले कपड़े की ज़रूरत पड़ती है इस तरह का Abaya बनाने के लिए। लेकिन आज मैं आपको जो है कम विद के कपड़े में आप किस तरह बना सकते हैं वो तरीका आज मैं आपको सिखाऊंगी। तो कपड़े को हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है पहले। तो मैंने देखिए कपड़े को फोर फोल्ड करके रखा है और मैंने मेरा Abaya रख दिया है ताकि आप लोगों की समझ में अच्छी तरह से आ जाए कि हमें किस तरह से इसकी लंबाई और चौड़ाई लेनी है। तो ये हमारी जो है लेंथ हो जाएगी, देखिए यहाँ से यहाँ तक।
तो जितनी भी आपकी Abaya की लेंथ है उतना रखने के बाद में एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे नीचे से फोल्डिंग के लिए, और ऊपर शोल्डर में यहाँ पे कोई भी जॉइंट नहीं है तो ऊपर हमें एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं रखना है। तो यहाँ पे देखिए जितनी भी हमारी लंबाई है हम उतना ले लेंगे। और हम स्लीव्स की आप लंबाई देख सकते हैं आगे की तरफ कितना कम पड़ रहा है। अगर ये ज़्यादा विथ का कपड़ा रहता तो हमें जो है उसमें हो जाता, लेकिन हमारा जो है कम विथ का कपड़ा है तो वहाँ पे आप देख सकते हैं कि कपड़ा कम पड़ रहा है। तो हम आगे की तरफ जॉइंट लगाएंगे। तो किस तरह से लगाएंगे वो मैं आपको सिखाऊंगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे स्लीव्स का इतना हिस्सा कम है, तो यहाँ पे जो है लंबाई जो है 21 इंच ही आ रही है, लेकिन मुझे यहाँ पे 33 के ऊपर थोड़ा सा आगे की तरफ लेना है तो मैं यहाँ पे जॉइंट करूँगी। तो जितनी भी हमारी जो यहाँ पे Abaya की लंबाई है वो हम यहाँ पे ले लेंगे और ये इस हिस्से पे हम जॉइंट लगाएंगे। तो किस तरह लगाएंगे वो आगे वीडियो आप बगैर स्किप किए हुए देखिएगा तो इंशाल्लाह आपकी समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे जो है हम हमारे जो फैब्रिक को अब हाफ फोल्ड करेंगे। तो फैब्रिक को देखिए मैंने यहाँ पे इस तरह से फोर फोल्ड कर लिया है। अब जितनी लंबाई हमारी Abaya की ज़रूरत है उतना हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे देखिए कट कर लिया है। अब जो हमारे पास ये बचा हुआ फैब्रिक है ये हम यूज़ करेंगे हमारी स्लीव्स की चौड़ाई को बढ़ाने के लिए, यानी आगे की तरफ जो हमारी लंबाई कम पड़ रही थी ये हम इसमें लगाएंगे। तो इस कपड़े को भी हमें जो है फोर फोल्ड कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस कपड़े को फोर फोल्ड करके रख दिया है सामने की तरफ। इसके बाद हम हमारी लेंथ ले लेते हैं स्लीव्स की, हमारे गले से लेके यहाँ तक। तो मैं यहाँ पे 34 पे निशान लगा रही हूँ, मुझे थोड़ी सी लंबी स्लीव्स चाहिए। आप 30 पर भी लगा सकते हैं, 32 पर भी लगा सकते हैं, जितनी लंबी आपको रखनी है आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं पूरा मैंने 5 मीटर कपड़ा इस तरह से यूज़ किया, जो एक्स्ट्रा कपड़ा था साइड का मैंने निकाल दिया है। उसके बाद में स्लीव्स की गोलाई हम रखेंगे। तो यहाँ पे हम मार्किंग कर लेते हैं। तो इस तरह से देखिए हमने शेप दिया है इसे। उसके बाद में ये हिस्सा देखिए जो हमने हिप के लिए एक्स्ट्रा रखा था, ये आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रखें। उसके बाद में आप ये निशान देख सकते हैं जो हमने एक्स्ट्रा लंबाई में रखा था हिप का, फिर वहाँ से हमने यहाँ पे शेप दिया है। और ये हिस्सा जो है हमारा जो है राउंड रहेगा, ये नीचे वाला हिस्सा है, यहाँ पर भी हम इस तरह से थोड़ा सा जो है राउंड शेप देके इसकी कटिंग कर लेंगे, वरना जो ये नीचे वाला कोना है हमारे Abaya का वो लटक जाएगा। तो यहाँ पर भी देखिए मैंने हल्का सा शेप दे दिया है, बिल्कुल वैसे जैसे मैंने आपको पेपर पे सिखाया था। तो जो हमने मार्किंग की है उसकी कटिंग भी हम सेम इसी तरह से करेंगे। अगर आपको ये फैब्रिक ख़रीदना है तो मैं इसका लिंक दे दूँगी, तो आप भी ख़रीद सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। देखिए इस तरह से सेम इसी शेप में हमें कटिंग करना है और उसके बाद में हम यहाँ पे नेक भी ड्रॉ करके अपना कटिंग कर लेंगे। तो नेक के लिए हम यहाँ पे लेंथ ले रहे हैं 6 इंच, फ्रंट नेक है ये, आप कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। और बैक नेक मैंने यहाँ पे 2 इंच लिया है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बैक नेक कट कर लेंगे इस तरह से। उसके बाद में फ्रंट नेक हमें कट करना है, तो हम यहाँ उठा के अलग से कट करेंगे। तो यहाँ आपको संभाल के कट करना है। और आप देख सकते हैं दोनों नेक जो है वो आपस में जॉइंट है।
उसके बाद में हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो जितनी भी आपको स्लीव्स की चौड़ाई आगे की तरफ रखना है उतना आप रख सकते हैं। आप चाहे तो डायरेक्ट इलास्टिक भी लगा सकते हैं आगे की तरफ स्लीव्स में अपने, या फिर आपको पतली सी स्लीव्स बनानी है तो वैसे ही बना सकते हैं। लेकिन मैंने यहाँ पे जो है सेवन इंच लिया है क्योंकि मुझे थोड़ा सा चौड़ा बनाना था। उसके बाद में हम यहाँ पे नीचे राउंड शेप देंगे हमारे Abaya में। तो इस तरह देखिए हमारी कटिंग हो गई है। अब ये जो हिस्सा हमारा है इसे हमें जॉइंट करना है। तो जैसा हमने रखा है बिल्कुल वैसा ही हम सेम उसी तरह से रख के सामने की तरफ हम पिन लगा देंगे और इस हिस्से को जो है हम जॉइंट कर देंगे ताकि हमारा जो ये फैब्रिक है वो चौड़ाई में बढ़ जाए। तो इसे बस इस तरह से आपको जॉइंट करना है। तो आप अगर चाहें तो इसमें डिज़ाइन भी दे सकते हैं, पतली सी पाइपिंग भी लगा सकते हैं, या फिर अगर आपका दिल करे तो आप इसमें पतली सी लेस भी लगा सकते हैं। तो हम यहाँ पे सिर्फ इसे डायरेक्ट इसी तरह से जॉइंट कर रहे हैं क्योंकि इस Abaya को मैंने रोज़ पहनने के लिए बनाया है तो मैंने इसे simple ही रखा है, लेकिन आप इसे अच्छा खासा डिज़ाइनर Abaya बना सकते हैं। तो जितना भी हमारा यहाँ पे जॉइंट है हम चारों जॉइंट इस तरह से लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने जॉइंट कर दिया है इस तरह से। तो ये हमने जॉइंट करने के बाद में इसमें जो है कफ लगाना है, यानी हमारे जो स्लीव्स का आगे वाला हिस्सा है इसे हम यहाँ पे हाफ करके पहले इसका मिडल पॉइंट निकाल लेंगे। उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे एक पट्टी ली है, इसकी चौड़ाई जो है वो थ्री इंच है, यानी फोल्ड करने के बाद में थ्री इंच है, और लंबाई हम हमारी स्लीव्स के हिसाब से ले लेंगे। मैंने यहाँ पे सेवनटीन इंच लिया है। इस पट्टी की चौड़ाई भी जो है वो आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो सबसे पहले इस पट्टी को हम डबल करके इस तरह से Silai लगा लेंगे। तो यहाँ पे हम इसे पहले बंद कर देंगे Silai लगा के, उसके बाद में इसे अटैच करेंगे। तो इस पट्टी को लगाने में जो है वो बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है। तो आप चाहें तो यहाँ पे दो कलर की भी पट्टी बना के लगा सकते हैं। अगर आपने डार्क कलर का Abaya बनाया तो आप थोड़ा लाइट कलर की एक और पट्टी ले लीजिए साथ में, तो उसमें भी आप अटैच कर सकते हैं। तो आपको बस इस तरह से इसे रखना है और एक Silai लगा के अटैच कर देना है। इसके बाद में इसे हम फोल्ड करेंगे और फिर ऊपर से एक Silai लगा देंगे। तो यहाँ पे अगर आपको जो है simple इस तरह से पट्टी नहीं लगानी है तो आप जो है इलास्टिक भी लगा सकते हैं। डबल फोल्ड करके इलास्टिक उसके अंदर डाल दीजिए गोल घुमा के, तो आपकी जो है स्लीव्स आगे की तरफ से टाइट हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस पट्टी को लगा दिया है। अब इसे पलटने के बाद में एक पैर की Silai लेते हुए हम यहाँ पे इसके ऊपर Silai लगाएंगे। और अगर आपको जो है इसमें लेस लगानी है तो इस पॉइंट पे भी आप पतली सी यहाँ पे लेस लगा सकते हैं। तो सेम इसी तरह से हम दोनों स्लीव्स को बना लेंगे। मैंने अपने दूसरे चैनल पे अलग-अलग तरह की डिज़ाइनर लेस आप घर पे किस तरह से बनाते हैं मैंने वीडियो अपलोड की है, तो आप ज़रूर देखिएगा। मैं आपको जो है उस वीडियो का लिंक इंशाल्लाह दे दूंगी। और मेरे नए चैनल को आप ज़रूर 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 SUBSCRIBE करिएगा और मेरे चैनल को सपोर्ट ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने दोनों स्लीव्स को बना लिया है। तो स्लीव्स बनाने के बाद में हमें लास्ट में साइड की Silai लगानी होगी, लेकिन उससे पहले जो है हम जो नेक बना लेंगे इसके अंदर। तो नेक बनाने के लिए हम यहाँ पे पहले क्रॉस पट्टी कट करेंगे। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ इंच चौड़ी क्रॉस पट्टी कट कर ली है। दो पट्टियाँ हमें कट कर लेनी है। उसके बाद में इन पट्टियों को हम इस तरह से क्रॉस करके जॉइंट कर लेंगे।
उसके बाद में हम इसे डबल करेंगे और फिर बड़ी Silai लगाएंगे। अगर आपको डायरेक्ट इस तरह की क्रॉस पट्टी करके गले में लगानी आती है तो अपने हिसाब से नेक डिज़ाइन बना सकते हैं। डायरेक्ट भी आप सेम उसी शेप में कपड़े को कट करके भी नेक डिज़ाइन उसकी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हम क्रॉस पट्टी बना के इस तरह से Silai लगा के फिर उसे अटैच करेंगे। तो जो भी तरीका आपको आसान लगता है बना सकते हैं। तो हमने यहाँ पे Silai लगा दी है। अब इस पट्टी को हम थोड़ा सा खींच लेंगे। उसके बाद में हम यहाँ से इसे सीधा कर देते हैं। तो नेक को आपको बिल्कुल सीधा रखना है और इस पट्टी को गोल घुमाते हुए हम Abaya में इस तरह से लगा देंगे और उसके बाद में हमें इसे टर्न करना है और फिर इसके ऊपर हम एक Silai लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से घुमाते चले जाना है। तो यहाँ पे हम इसे इस तरह से अटैच कर देंगे और फिर इसके बाद में ये जो जॉइंट वाला हिस्सा है यहाँ से हम दोनों एक के ऊपर एक रख के फिर उसे पलट देंगे। तो यहाँ पे मैंने नेक डिज़ाइन जो है इसकी बना ली है। तो हमने नेक भी बना दिया है। अब हमें यहाँ पे साइड की Silai लगानी है। तो हम यहाँ पे जो है एक एक इंच छोड़ते हुए Silai लगाएंगे और लास्ट में नीचे की तरफ हमें फोल्ड करना है। तो हम यहाँ पे डबल फोल्ड करके उसके बाद में Silai इस पर लगा देंगे। मैंने जो है अपने चैनल पे और भी Abaya की वीडियो अपलोड की है, आप ज़रूर देखिएगा। उसका लिंक मैं इंशाल्लाह दे दूँगी आपको डिस्क्रिप्शन में। और Hijab inner cap की वीडियोस भी मेरे चैनल पे है। और भी अगर आप किसी तरह का जो है Abaya या Hijab कैप सीखना चाहते हैं तो आप मुझे उसकी फ़ोटो जो है इंस्टाग्राम पे भेज सकते हैं। तो आप मेरे इंस्टाग्राम को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो यहाँ पे जो है हम लास्ट में नीचे की Silai लगा रहे हैं इस तरह से फोल्ड करके। तो आप देख सकते हैं माशाल्लाह हमारा जो Abaya है बन के बिल्कुल तैयार है और इसे जो है मेरी बेटी ने पहना है। तो आप इसकी लंबाई देखिए, चौड़ाई भी आप देख सकते हैं इसके अंदर मैंने जितनी चौड़ाई ली थी। अगर आपको इसे थोड़ा सा कम बनाना है तो आप अपने हिसाब से जो हमने एक्स्ट्रा कपड़ा लगाया था स्लीव्स के लिए वो आप कम भी रख सकते हैं। लेकिन ये पहनने के बाद में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे रहा है और मैंने कलर भी ऐसा चूज़ किया है, बहुत ही प्यारा लग रहा है, आप देख सकते हैं। वाली हूँ कि बैगी स्टाइल Abaya आप किस तरह से बना सकते हैं। तो इस वीडियो में सबसे पहले हम पेपर पे इसकी कटिंग सीखेंगे, उसके बाद में मैं आपको फैब्रिक पे इसकी कटिंग और stitching दोनों सिखाऊंगी। इस Abaya को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चार मीटर फैब्रिक लिया है और साथ में हम यहाँ पे इलास्टिक यूज़ करेंगे स्लीव्स में लगाने के लिए। फैब्रिक आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, जॉर्जेट का भी यूज़ कर सकते हैं और ये मेरे पास सैटिन का फैब्रिक है। तो सबसे पहले हम मेजरमेंट सीख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपना पुराना Abaya लिया है। अगर आपके पास पुराना Abaya नहीं है, आप डायरेक्ट बना रहे हैं तो आप अपने शोल्डर से लेके अपने पैर के अंगूठे तक का नाप ले लीजिए। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने यहाँ पे फुल लेंथ ली है। फुल लेंथ जो मेरी है फिफ्टी सिक्स है, पर मैं इसके अंदर एक इंच ऐड करूँगी नीचे फोल्डिंग के लिए, तो मैं यहाँ पे फिफ्टी सेवन ले रही हूँ। इसके बाद हमें यहाँ से शोल्डर से लेके वेस्ट लाइन तक नाप लेना होगा, यानी इसके अंदर हमें आर्म होल की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो जो भी आपकी कमर तक की लंबाई है वो आप ले सकते हैं। ये हाइट के हिसाब से होती है, आप चाहें तो पंद्रह, सोलह या सत्रह रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे सत्रह इंच रखा है। उसके बाद में हमें यहाँ पे कमर की गोलाई लेनी होगी। तो यहाँ पे मेरी जो है वो बाईस इंच आ रही है। यहाँ पे हम निशान लगा देते हैं बाईस इंच पे, और जब कटिंग करना होगा तो हम इसका हाफ कर लेंगे, यानी ग्यारह इंच लेंगे हम।
तो यहाँ पे देखिए मैंने फुल लेंथ की यहाँ पे मार्किंग कर दी है। और इसके बाद में हमें जो है वो शोल्डर का नाप लेना होगा। तो शोल्डर के लिए हम यहाँ से बिल्कुल सीधा रखेंगे मेजर टिप को और यहाँ से यहाँ तक हम नाप लेंगे। तो यहाँ पे मेरा एटीन इंच आ रहा है और कटिंग के वक्त हम यहाँ पे नाइन इंच लेंगे, यानी इसका हाफ और हाफ हम उसमें ऐड करेंगे। और नेक आप अपने हिसाब से बना सकते हैं जितना भी आपको लंबा चाहिए। और इस Abaya में मैं बैक नेक नहीं बनाने वाली, मैं स्ट्रेट रखूँगी। उसके बाद में हम स्लीव्स का नाप ले लेते हैं। तो यहाँ पे मेरी जो स्लीव्स की लेंथ है वो ट्वेंटी टू इंच है, लेकिन मैं क्योंकि इसके अंदर जो मैं बनाने वाली हूँ Abaya उसमें मैं इलास्टिक डालूँगी, इसलिए मैं एक्स्ट्रा साढ़े पाँच इंच कपड़ा लूँगी उसमें, ताकि वो आगे की तरफ थोड़ा सा निकला हुआ रहे और अच्छा भी लगे। और हम जो है वो गैदर भी डालने वाले इसके अंदर। सबसे पहले हम पेपर पे कटिंग करना सीख लेंगे। तो इस पेपर को आप समझ लीजिए कि आपका कपड़ा है, तो इसमें हमें लंबाई और चौड़ाई अच्छी तरह से देख लेना है। तो इसे हम सबसे पहले इस तरह से खोल लेते हैं, यानी ये कपड़ा है, कपड़े को हमें इस तरह से फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद में हम इसे दोबारा से लंबाई में फ़ोल्ड करेंगे, यानी जिस तरह से आप कमीज़ की कटिंग करते हैं बिल्कुल उसी तरह से कपड़े को फ़ोल्ड करना है। और फोल्ड करने के बाद में हम कपड़े को पहले सीधा कर लेंगे और उसके बाद में हम इसकी लंबाई इस तरह से निशान लगाएंगे। ये Abaya जो है वो दो तरह से कट किया जाता है। अगर आपके पास ज़्यादा विद वाला कपड़ा है तो उसकी कटिंग जो है वो डायरेक्ट स्लीव्स होती है उसके अंदर, लेकिन हम जो है ये कम विद के कपड़े में बना रहे हैं तो इसके अंदर हमें अलग से स्लीव्स अटैच करना होगा। तो इस तरह से देखिए फोर लेयर्स में आपको कपड़े को रखना है। उसके बाद में हम यहाँ पे शोल्डर मार्क कर देंगे, यानी जितना भी आपका शोल्डर है हाफ इंच हम उसमें Silai के लिए लेंगे और तीन इंच हम यहाँ पे गले के लिए ले लेंगे। और उसके बाद में हमें यहाँ पे शोल्डर से लेके वेस्ट लाइन तक मार्क करना होगा, यानी जैसे हमने नाप लिया था Abaya का, तो यहाँ पे मैंने सेवनटीन इंच लिया है। और उसके बाद में हम यहाँ पे निशान लगा देते हैं। हमारे जो वेस्ट लाइन है इलेवन इंच पे हम निशान लगाएंगे और आगे जब हम कपड़ा कटिंग करेंगे तो इसमें डेढ़ इंच ऐड कर लेंगे Silai के लिए। उसके बाद में हम कमर से लेके नीचे तक इस तरह से क्रॉस में निशान लगा देंगे, बिल्कुल इस तरह। आप चाहे तो सीधा भी बना सकते हैं, ये आपके ऊपर है, लेकिन इसके अंदर फ्लेयर ज़्यादा अच्छा लगता है। तो हम इस तरह से इसे मार्क करेंगे और उसके बाद में हमें ऊपर से भी इस तरह जॉइंट कर देना है, यानी जहाँ से हम स्लीव्स लगाएंगे। तो शोल्डर से लेके नीचे कमर तक, यहाँ तक हमारी जो है वो स्लीव्स लगेगी आगे की तरफ। इतना मार्किंग करने के बाद में हम जो है नीचे का जो हमारा पार्ट है, यानी जो नीचे हमारा कॉर्नर निकला हुआ है, यहाँ पे हम डेढ़ इंच तक निशान लगाएंगे। उसके बाद में हमें इस तरह से क्रॉस रखना है और यहाँ पे हम इसकी मार्किंग कर देंगे। कटिंग भी हमें बिल्कुल इसी तरह से करना है जिस तरह से हमने यहाँ पे मार्किंग की है। और नेक आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। यहाँ पे मैं गोल गला बनाऊंगी और बैक नेक आप चाहें तो एक से डेढ़ इंच तक रख सकते हैं, लेकिन इस Abaya में मैं नहीं बनाने वाली हूँ।
और उसके बाद में हम जो है वो स्लीव्स का निशान लगा लेंगे। तो स्लीव्स के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे हमारी स्लीव्स की गोलाई नाप लेते हैं। तो यहाँ पे आठ इंच है तो इसका हाफ हम चार इंच लेंगे। अगर आपको इलास्टिक नहीं लगानी है तो आपको सीधा इतना ही नाप रखना होगा, लेकिन क्योंकि मैं इसके अंदर इलास्टिक लगाने वाली हूँ तो इलास्टिक की वजह से कपड़ा थोड़ा ज़्यादा चाहिए होगा क्योंकि इसके अंदर गैदर्स आ जाते हैं। तो मैं चार इंच एक्स्ट्रा ऐड करूँगी, यानी मैं जो मेरी गोलाई है उसमें आठ इंच तक मार्क करूँगी। तो कपड़े को देखिए आपको इस तरह से कर लेना है, फोर लेयर इसमें भी होना चाहिए। सबसे पहले हमें लेंथ लेनी होगी इसमें। स्लीव्स की जो लेंथ है, आपकी जितनी भी लेंथ है आप उतना ले सकते हैं, क्योंकि मैं इसमें इलास्टिक लगा रही हूँ इसीलिए मैं जो है साढ़े पाँच इंच एक्स्ट्रा लूँगी, यानी ट्वेंटी टू था तो मैं इसके अंदर ट्वेंटी सेवन इंच और हाफ इंच मैं एक्स्ट्रा लूँगी Silai के लिए। और उसके बाद में जो ये चौड़ाई है हम इसके ऊपर रख के देखेंगे, यानी हमारा जो ये कपड़ा रहेगा शोल्डर से लेके हमारी कमर तक का, इतनी चौड़ाई और एक इंच एक्स्ट्रा हम इसमें रख देंगे स्लीव्स के लिए। यहाँ पे देखिए मैंने मार्क किया है और आगे की जो भी गोलाई है वो हमें मार्क करना है यहाँ पे। और इलास्टिक अगर आप लगा रहे हैं तो आपको थोड़ा ज़्यादा कपड़ा लेना होगा, तो मैंने यहाँ पे चार इंच एक्स्ट्रा ले लिया है। चार इंच एक्स्ट्रा लेने के बाद में हमें यहाँ पे क्रॉस निशान लगाना होगा इस तरह से। तो हम यहाँ पे इस तरह निशान लगा देते हैं और निशान लगाने के बाद में हमें इसमें एक शेप देना होगा। पहले हम इसे सीधा रखेंगे जिस तरह हमें अटैच करना है Abaya में। उसके बाद में हम यहाँ से यहाँ तक हल्का सा गोलाई करते हुए यहाँ पे मार्क करेंगे। तो यहाँ निशान लगाने के बाद में उसी निशान से हमें कटिंग करना है। जिस तरह से हम पेपर की कटिंग कर रहे हैं बिल्कुल इसी तरह से हमें फैब्रिक की भी कटिंग करनी है। अगर आपको पेपर की कटिंग अच्छी तरह से समझ में आ गई है तो आप फैब्रिक आराम से कट कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे कट कर लिया है। अब अगर आपको आपका जो ये Abaya है बहुत ज़्यादा लूज़ लगता है और आपको थोड़ा सा फिटिंग करना है तो आप इसमें एक काम कर सकते हैं। जो ये कमर वाली लाइन है इसे हम पहले सीधा कर देते हैं। यहाँ पे देखिए आपको साढ़े तीन इंच पे इस तरह फोल्ड करके निशान लगाना है। जिस तरह हम कमीज़ में टक्स में निशान लगाते हैं बिल्कुल उसी तरह से दोनों तरफ हमें इस तरह निशान लगाने के बाद में यहाँ पे काज करा लेना है और फिर हम इसके अंदर डोरी डाल देंगे। तो ये डोरी जो है वो आप आगे की तरफ से लगा के अगर आप खींचेंगे तो ये आपकी फिटिंग हो जाएगी, लेकिन इसका बैक वाला जो हिस्सा है यहाँ पे आपको डोरी नहीं लगानी है। तो ये एक, एक तरह से जो है स्टाइलिश Abaya बन जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने कपड़े को इस तरह से फोर लेयर्स में बिछा लिया है। बिल्कुल उसी तरह से हम कटिंग करेंगे जिस तरह से हमने पेपर की कटिंग की थी। पहले देखिए मैंने इस पर पिन लगा दी ताकि कपड़ा हिले नहीं, और इसके बाद में हम इसके ऊपर मेजरमेंट कर लेते हैं। पहले कपड़े को हमें सीधा करना है। तो यहाँ देखिए मैंने मार्क कर दिया है। अब हम फुल लेंथ लेंगे इसके अंदर, यानी जितनी भी आपकी Abaya की लंबाई है उतनी लेने के बाद में एक इंच आपको एक्स्ट्रा Silai के लिए लेना होगा। तो फिफ्टी सेवन पे मैंने यहाँ पे मार्क किया है। अब हम शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो शोल्डर हमारा एटीन था तो हम यहाँ पे नाइन कर लेंगे उसका हाफ, और हाफ इंच मैंने यहाँ पे Silai के लिए रखा है। और लंबाई हम यहाँ पे इस तरह से लेंगे, शोल्डर से लेके कमर तक हमारी जो लंबाई है सेवनटीन इंच, और उसके बाद में हमारी जो यहाँ पे गोलाई है कमर की वो मैंने ग्यारह इंच लिया है और एक्स्ट्रा मैंने यहाँ पे डेढ़ इंच मार्क कर दिया है Silai के लिए। इसे हम बिल्कुल इस तरह से जॉइंट कर लेंगे। इसके अंदर क्योंकि आर्म होल की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है तो हमें जो है ऊपर शेप नहीं देना है इसके अंदर स्लीव्स के लिए। स्लीव्स हम यहाँ से डायरेक्ट लगाएंगे और कमर के बाद से जो भी नीचे वाला हिस्सा है इस तरह से हम क्रॉस में निशान लगाएंगे। तो आपको अगर सीधा रखना है तो आप सीधा रखिए, लेकिन क्रॉस में ज़्यादा अच्छा लगता है। और कपड़े का जितना भी विध है, अगर आप ज़्यादा चौड़ाई रखेंगे तो ये और ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। तो इस तरह से हम इसमें मार्क कर देंगे। उसके बाद में जो नीचे वाला हिस्सा है वहाँ पर भी हमें शेप देना है। तो यहाँ पे शेप देने के लिए हमें जो है कॉर्नर पर से डेढ़ इंच इस तरह से ऊपर निशान लगाना होगा और फिर हम इसे इस तरह क्रॉस करेंगे। और जो हमने इस तरह से ये मार्क किया है, बिल्कुल कटिंग भी हमारी इसी तरह से होगी। इसके बाद में हमें जो है यहाँ पे नाप लेना है, क्योंकि इसी नाप से हमें स्लीव्स हमारी बनानी है। इसके बाद में हम नेक का निशान लगा लेते हैं। तो यहाँ पे जो चौड़ाई रहेगी गले की तीन इंच पे हम निशान लगाएंगे और लंबाई यहाँ पे मैं पाँच इंच ले रही हूँ और साथ में मैं दो इंच और नीचे एक्स्ट्रा लूँगी। ये मेरा ओपन वाला हिस्सा रहेगा जहाँ पे हम बटन लगाएंगे। अगर आपको बैक नेक रखना है तो आप रख सकते हैं। मैंने सामने कट इसलिए लगाया क्योंकि पीछे हम इसके अंदर नेक नहीं बनाएंगे तो ये सर में आसानी से चला जाए, इसलिए मैंने आगे खुला वाला हिस्सा रखा है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से हमने मार्क किया है। यह Abaya बहुत ही आसानी से और बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने कटिंग कर ली है और स्लीव्स के लिए मैंने कपड़े को देखिए चार लेयर में इस तरह से रख दिया है। इस तरह रखने के बाद में मैंने देखिए एक इंच नीचे एक्स्ट्रा भी लिया है, जैसे मैंने पेपर पे आपको बताया था। इसकी लंबाई जो है मुझे थोड़ी कम लग रही है तो मैं एक्स्ट्रा इसके अंदर साढ़े पाँच इंच लूँगी, ताकि आगे की तरफ जो है हमारी इलास्टिक लगने के बाद कपड़ा वो पीछे की तरफ खींच जाता है, तो हमें थोड़ा सा ज़्यादा ही लेना होगा। और चौड़ाई भी मैंने जैसे आपको बताया था आठ इंच मैं यहाँ पर निशान लगा रही हूँ और आगे की तरफ जो हमारा रहेगा वो साढ़े पाँच इंच एक्स्ट्रा हम कपड़ा यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे गैदर्स के लिए। और यहाँ पे जो मैंने निशान लगाया था यहाँ पे हम क्रॉस निशान लगा देंगे। इसके बाद में हमें इसमें शेप देना है। अब इस शेप में हमें इस तरह से कटिंग कर लेना है कपड़े की, जिस तरह से हमने शेप दिया है। ये स्लीव्स देखिए हमारी कट चुकी है और हमने एक्स्ट्रा कपड़ा भी यहाँ पे कट कर लिया, इसे हम जॉइंट कर लेंगे। इसके बाद में हमें यहाँ पे नेक कटिंग करना है, तो अंदर वाला पार्ट हम निकाल देते हैं, यानी बैक वाला हिस्सा हमारा, और फ्रंट नेक हम इसका कट करेंगे। पहले हम इसे पिन लगा देते हैं। इसके बाद में हम यहाँ पे नेक की कटिंग कर लेंगे। तो आपको अगर बड़ा नेक रखना है तो आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। यहाँ पे मैंने देखिए राउंड बनाया है और दो इंच मैंने एक्स्ट्रा यहाँ पे कट लगा दिया है यहाँ बटन लगाने के लिए। और यहाँ पे मैंने पेस्टिंग कर दी है नेक की, इसे हम इस तरह से अटैच कर देंगे। नेक किस तरह बनाना है आप मेरी दूसरी वीडियो में देख सकते हैं। और बैक नेक के लिए मैंने यहाँ पे एक पट्टी तैयार की है जो साढ़े तीन इंच की चौड़ाई पे है और शोल्डर जितनी लंबी है। यहाँ पे स्लीव्स हम नाप लेते हैं तो हमारी स्लीव्स देखिए यहाँ पे जो अटैच मैंने यहाँ पे की है, एक साथ मैं आपको बता देती हूँ दोनों। मेरी जो पूरी स्लीव्स है वो 27 इंच की है और स्लीव्स की पट्टी जो हमने आगे लगाई इसे हम इस तरह से हाफ में फोल्ड करेंगे, यानी जो हमारी Silai वाला हिस्सा रहेगा फोल्डिंग के बाद हम उसी के ऊपर डबल Silai कर देंगे।
और डबल Silai करने के बाद में हमें हाफ इंच का गैप रखते हुए एक और Silai लगानी है, यानी एक Silai हम पहले इस तरह लगाएंगे, उसके बाद हम हाफ इंच छोड़ देंगे, फिर एक सीधी Silai इसके ऊपर लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने नेक तैयार कर लिया है और मैंने यहाँ पे एक मोती भी लगाई है और साथ में मैंने इलास्टिक लगाई जी, गोल वाली इलास्टिक है। अब हम यहाँ पे पहले स्लीव्स की Silai करेंगे, यानी जो हमने एक्स्ट्रा कपड़ा इसमें जॉइंट किया था उसे मैंने देखिए इस तरह से फोल्ड कर दिया है। फोल्ड करने के बाद में सीधी Silai लगाएंगे हम इसके ऊपर। अगर आपके पास ज़्यादा कपड़ा है तो आप डायरेक्ट लंबी आस्तीन बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमने Silai लगा दी है। अब हम इसे घुमा देंगे इस तरह और हाफ इंच की दूरी पे हम दोबारा से एक Silai लगाएंगे ताकि इसके बीच में गैप हो जाए और इस गैप में हमें इलास्टिक डालनी है। ये स्लीव्स बहुत ही खूबसूरत लगती है बनने के बाद में। तो यहाँ पे देखिए मैंने इलास्टिक ले ली है। इलास्टिक भी आप अपने हाथ के हिसाब से, गोलाई के हिसाब से लीजिए। इसे हम इस तरह से अंदर डाल देंगे और डालने के बाद में हम इलास्टिक को थोड़ा सा खींच के बराबर करेंगे और जो इसका स्टार्टिंग वाला हिस्सा रहेगा इलास्टिक का, इस हिस्से पे हम डबल Silai लगा के यहाँ पे इसे अटैच कर देंगे। यानी ये हिस्सा जो है हमारा इलास्टिक का, यहाँ पे हमें Silai लगानी है। यहाँ पे मैंने डबल Silai लगा दी है। बिल्कुल इसी तरह से जो इसका दूसरा वाला हिस्सा है, यहाँ से पिन निकाल देंगे हम और यहाँ पर भी हमें Silai लगा देनी है। इलास्टिक वाली आस्तीन आप और भी दूसरे तरीके से बना सकते हैं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है। तो ये देखिए हमारी एक स्लीव्स बन के तैयार हो गई। इसे बराबर कर दें इस तरह और हाथ पे रखने के बाद में मैं आपको इसे बताती हूँ, बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। और ये जब आगे की तरफ कपड़ा निकला रहता है तो ये बहुत ही ज़्यादा आप देख सकते हैं खूबसूरत लगता है, इसलिए मैंने यहाँ पे लंबाई ज़्यादा रखी थी। तो बिल्कुल इसी तरह से मैंने दूसरी स्लीव्स भी तैयार की है। अब हमें इसका बैक वाला हिस्सा जो है वो इस पर अटैच करना है। तो मैंने ये बैक वाला हिस्सा ले लिया है, इसके ऊपर हम रखेंगे और इसे हमें पलट देना है। अब हमें यहाँ पे शोल्डर पे Silai लगानी होगी, यहाँ पे हम डबल Silai लगाएंगे। उसके बाद ये जो पट्टी मैंने तैयार करके रखी है साढ़े तीन इंच चौड़ी, ये यहाँ पे मैंने पेपर पेस्टिंग भी इसके ऊपर लगा दी है। इसे हमें आगे वाले गले पे इस तरह से रख के एक Silai लगानी होगी। तो इसे मैं आपको लगा के दिखाती हूँ। सबसे पहले हम शोल्डर पे Silai लगा देंगे। और भी Abaya की वीडियो मैंने अपलोड की है अपने चैनल पे, आप ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने Silai से लगाई, इसे मैंने डबल कर दिया है। बिल्कुल इसी तरह से हमें दूसरे शोल्डर पर भी Silai लगानी होगी। हम जब अक्सर Abaya ख़रीदते हैं रेडीमेड तो उसमें हमारा जो बैक नेक है वो इसी तरह बना हुआ रहता है, क्योंकि ज़्यादातर Abaya में पीछे जो नेक होता है वो डीप में नहीं होता और वो अच्छा भी नहीं लगता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने शोल्डर ज्वाइंट कर दिया है। अब हमें जो हमने ये पट्टी तैयार करके रखी थी उसे लगाना होगा। उसे लगाने के लिए देखिए बिल्कुल इसे इस तरह से रखना है। इस तरह रखने के बाद में हम इसे टर्न कर देंगे और जो पीछे Silai हमें दिखाई दे रही है जो हमने शोल्डर पे लगाई थी, उसी Silai पे हम दोबारा से Silai लगा के ये पट्टी को अटैच कर देंगे।
इस वीडियो को आप बगैर स्किप किए हुए देखिएगा तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा कि Abaya हम किस तरह से कटिंग कर सकते हैं और किस तरह से इसे सिलते हैं। तो ये पट्टी देखिए मैंने लगा दी है। अब हमें इसे इस तरह से टर्न करना होगा पीछे की तरफ, और हमने इसे देखिए इस तरह से टर्न किया है। टर्न करने के बाद में हमें यहाँ से बिल्कुल सीधी Silai इसे लगा के अटैच करना है, यानी आपको कपड़े को इस तरह फोल्ड करना पड़ेगा और फिर इसके ऊपर हम बिल्कुल सीधी Silai लगा देंगे। और साथ ही साथ हमें इस पट्टी को सीधी भी करनी होगी ताकि इसके अंदर थोड़ा सा भी ये क्रॉस नहीं होने पाए। तो ये देखिए बहुत ही आसान है इस पट्टी को लगाना। और जब ये Silai हो जाए आपकी, उसके बाद में हम इस कपड़े को टर्न करेंगे और जो हमारा शोल्डर वाला हिस्सा है, यानी जो हमने शोल्डर पे Silai लगाई थी, उसके ऊपर हम Silai लगाएंगे। जिस तरह से आपने देखा होगा कुर्ते में अक्सर इस तरह Silai रहती है, जेंट्स के कुर्ते में ऊपर की तरफ देखिए Silai रहती है, बिल्कुल इसी तरह से हम इसके ऊपर Silai करेंगे। किनारे पर से करना है हमें। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और पहली बार मेरे चैनल देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। आपको मेरे चैनल पे हर तरह के Hijab, inner cap और Abaya की वीडियोस में यहाँ मिल जाएंगी। तो ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा देखिए हम इसे इस तरह से कट कर लेंगे दोनों तरफ। कट करने के बाद में हमें अब यहाँ पे स्लीव्स को अटैच करना है। तो इसमें स्लीव्स लगाना बहुत ही आसान है क्योंकि हमने इसके अंदर गोलाई बिल्कुल भी नहीं दी, बिल्कुल सीधा है। यानी देखिए इस तरह से मैंने रखा है कपड़े को, आप देख सकते हैं बिल्कुल खोल दिया है। और हमें जो है बिल्कुल शोल्डर से ही लगाना स्टार्ट करना होगा स्लीव्स को, यानी यहाँ से हम Silai लगाना स्टार्ट करेंगे। यहाँ से हमें यहाँ पे आना है हमारी कमर तक, फिर हम टर्न लेके वापस जाएंगे, फिर डबल Silai हम इसके ऊपर लगा देंगे। बिल्कुल उसी तरह से हमें यहाँ भी Silai लगानी है। तो इसमें क्योंकि ये स्लीव्स में कुछ झंझट नहीं है, बहुत आसानी से आप इसमें लगा सकते हैं। और अगर आपके पास ज़्यादा विद वाला कपड़ा है तो उसमें ये स्लीव्स लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, उसमें डायरेक्ट आप कटिंग यही शेप दे के कर सकते हैं सेम इसी तरह से, और बहुत आसानी से ये Abaya तैयार हो जाता है। अब हमें इसमें लास्ट में साइड में Silai लगानी है, तो हमें यहाँ साइड से बिल्कुल Silai लगाते चले जाना है और हम इसके ऊपर डबल Silai करेंगे। और सेम इसी तरह से हमें दूसरी तरफ भी Silai लगानी है। और लास्ट में हम जो है नीचे की तरफ इस तरह डबल फोल्ड करके Silai लगाएंगे। आप चाहें तो पीको भी करा सकते हैं। तो इसमें Silai लगाना बहुत आसान है और अगर आपके फैब्रिक में ज़्यादा कपड़ा है तो आप इसके बाद पीको कराएंगे तो ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देगा। तो मैं इसका फाइनल लुक आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से ये सिलने के बाद में दिखाई देता है। तो आप देख सकते हैं माशाल्लाह हमारा Abaya बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बनके तैयार हुआ है और इसकी बैक स्लीव्स भी आप देख सकते हैं। और ये कम विथ के कपड़े में हमने आज बनाना सीखा है। आज हम बनाने वाले हैं butterfly abaya. ये Abaya बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है और बहुत कम वक्त में आप इसे बना सकते हैं। इस Abaya को बनाने के लिए हमें सैटन के कपड़े की ज़रूरत पड़ेगी और यहाँ पे मैंने सैटन रिबन भी यूज़ की है। आप चाहें तो इसे जॉर्जेट के कपड़े में भी बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से मैं आपको बनाना सिखाऊंगी। सबसे पहले मैं आपको इस Abaya की कटिंग सिखाऊंगी, वो भी पेपर पे। अगर आपको इसकी कटिंग अच्छी तरह से समझ में आ जाए उसके बाद में आप डायरेक्ट कपड़े पे कट कर सकते हैं। तो चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे मैंने पेपर ले लिया है आपको कटिंग बताने के लिए। तो समझ लीजिए कि ये आपका कपड़ा है। अगर आपके पास फिफ्टी नाइन विथ का कपड़ा है तो आपको सिंगल ही कपड़े की ज़रूरत होगी, क्योंकि यहाँ पे हमें एक बाजू से लेके दूसरे बाजू की लेंथ तक का कपड़ा चाहिए होता है। लेकिन अगर आपके पास कपड़ा कम है, नॉर्मली जो फोर्टी टू विथ का कपड़ा होता है तो उसमें आपको दो कपड़े की ज़रूरत पड़ेगी। तो इस तरह से हम कपड़े को एक के ऊपर एक रख देंगे और फिर हमें फोल्ड करना होगा। और हमें जो भी ये कपड़े की चौड़ाई है हमें अपने आस्तीन के हिसाब से लेनी होगी। यानी एक आप अगर आस्तीन से आप शुरू कर रहे हैं इसका नाप, तो आप बाजू को फैला लीजिए और जितनी भी आपकी विध है उसका हाफ हमें यहाँ पे करना है। तो हम पहले इस तरह से फोल्ड करेंगे कपड़े को। सबसे पहले हमें निशान लगाना है। जो भी हमने मेजर किया है हमारी एक कलाई से लेकर दूसरी कलाई तक, उसका हाफ हमें लेना है और फिर हम यहाँ पे मार्क कर देंगे। अगर हमें एक्स्ट्रा कपड़ा यहाँ पे साइड में लग रहा है तो वो हम कट करके निकाल देंगे। बिल्कुल उसी तरह से हमें नीचे का भी सेम ही मेजरमेंट रखना है, जितना हमने ऊपर लिया है उतना ही हमें नीचे भी रखना है। और इस तरह से हम इसे सीधा मार्क कर देंगे। अगर आपके पास कपड़ा बराबर है तो आपको बिल्कुल कटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर कपड़ा ज़्यादा है विद में तो आपको एक्स्ट्रा कपड़ा यहाँ से निकालना होगा कट करके। तो पहले हम यहाँ पे देखिए निशान लगा लेते हैं और लंबाई में भी हमें देखना है कि आपकी जितनी भी लेंथ है उस हिसाब से आपको लेना है। अगर कपड़ा एक्स्ट्रा है तो आपको निशान लगा के निकाल देना है वहाँ से कट करके। तो सबसे पहले हम यहाँ पे गले का निशान लगा लेंगे, यानी तीन इंच जो हमारी नॉर्मल कमीज़ की रहती है। और गले की लंबाई आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, आप चाहें तो आगे की तरफ खोल के बटन लगा दें शॉर्ट गला करके। और यहाँ पे हमें शोल्डर को डाउन बिल्कुल नहीं करना है। जो भी हमारा जो एक्स्ट्रा कपड़ा रहेगा वो हम साइड से निकाल देंगे और कॉर्नर पर से हमें इस तरह से राउंड शेप देना है। आप चाहें तो बिल्कुल आसानी से इस तरह भी एक शेप बना सकते हैं। ज़्यादातर butterfly में थोड़ा सा डीप राउंड शेप दिया जाता है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जितनी भी हमारी विध है नीचे की उसका हाफ हम लेंगे और उतना ही हम इस तरह भी निशान लगा लेंगे। फिर इन दोनों निशानों को हमें इस तरह से मिला लेना है, यानी हम इस तरह से इसे ड्रॉ कर देंगे बिल्कुल राउंड सा। और फिर जो हमने ये मार्क किया है इसे हम कट कर देंगे। तो हमें कपड़े पर भी इसी तरह से कटिंग करनी है, क्योंकि ये पेपर है तो मैं यहाँ पे उठा के इसे कट कर रही हूँ। कपड़े को आप नीचे रख के अच्छी तरह से कट करिएगा। तो एक्स्ट्रा हम कट करके निकाल देंगे। तो ये एक्स्ट्रा मैंने कट करके निकाल दिया है। यहाँ पे अगर आप चाहें तो स्लीव्स का यहाँ पे निशान लगा सकते हैं। यहाँ पे अगर आपको बटन लगानी है या आपके ऊपर है तो आप लगा सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे भी इसे छोड़ सकते हैं। उसके बाद में हमें यहाँ पे गला कट करना होगा, तो उसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, अंदर वाला एक पेपर निकाल लेंगे, यानी हमें कपड़े को अलग कर लेना है। जो बैक वाला हिस्सा यहाँ पे बैक नेक नहीं कट होता है butterfly में, बिल्कुल सीधा हम इसे रखेंगे। सिर्फ आगे का जो नेक होता है उसकी कटिंग हमें करनी है। तो ये आपके ऊपर है, अगर आप थोड़ा सा डीप चाहते हैं तो आप डायरेक्ट गला कट कर लीजिए, लेकिन अगर आपको सामने बटन रखनी है तो आप थोड़ा सा आप डेढ़ इंच करके कट कर सकते हैं। बस इतना रखिए कि आपका सर उसके अंदर से जा सके। तो यहाँ पे देखिए मैंने कटिंग किया, कपड़े को भी हमें इसी तरह से बिल्कुल रखना है। तो यहाँ पे मैंने पेपर की कटिंग आपको बता दी है। शोल्डर की Silai बिल्कुल सीधी लगानी होती है इसके अंदर। उसके बाद में इसे हम सीधा करेंगे। देखिए इस तरह से समझ लीजिए कपड़ा है। उसके बाद में साइड की किनारे पे आप चाहें तो पीको करा सकते हैं या फिर लेस लगा सकते हैं।
और जब आप लेस लगा लें तो कपड़े को टर्न कर दें। उसके बाद में कपड़ा सीधा करने के बाद में हमें फिटिंग का निशान लगाना होता है। आप चाहें तो स्लीव्स के लिए थोड़ी सी जगह छोड़ सकते हैं और बटन लगा सकते हैं। और फिटिंग का निशान कैसे लगाते हैं मैं आई बटन में आपको उसका लिंक दे दूंगी। मैंने कफ्तान कटिंग की वीडियो अपलोड कर दी है और इस वीडियो में भी मैं आपको बता दूंगी किस तरह से हमें इसकी फिटिंग का निशान लगाना है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो हमारा शोल्डर है उसका हाफ़ हम ले लेंगे यहाँ पे, लेकिन हम शोल्डर का हाफ लेने के बाद में एक इंच एक्स्ट्रा करेंगे क्योंकि ये Abaya है तो हमें यहाँ पे थोड़ा सा लूजिंग यहाँ पे देनी होगी। तो मैं यहाँ पे एक इंच एक्स्ट्रा रखूँगी और चेस्ट में भी हमें एक इंच या डेढ़ इंच तक लूजिंग रखनी होगी। अगर फिटिंग का रहेगा तो फिर Abaya पहनने में बहुत मुश्किल हो जाएगी। तो आप कोशिश करें कि Abaya को थोड़ा सा लूज़ ही रखें। उसके बाद में आपको कमर का निशान लगाना है। जितनी भी आपकी कमर है उसका एक या डेढ़ इंच एक्स्ट्रा आपको लेना है। और आप चाहे तो यहाँ तक भी Silai लगा सकते हैं और नीचे का ओपन रख सकते हैं, और चाहे तो आप कमर के बाद से नीचे तक का ए लाइन में आपको निशान लगा के बिल्कुल सादी Silai लगा देनी है। तो मैं आपको एक एक स्टेप आपको बताते जाऊंगी इस वीडियो में, तो आप वीडियो को बगैर स्किप किए हुए देखिएगा तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। तो butterfly abaya बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सेंटून fabric लिया है, ये साढ़े तीन मीटर fabric है। और जब भी आपको Abaya बनाना हो तो आप 59 इंच विड्थ का ही कपड़ा लीजिए, तो उसमें ज़्यादा जॉइंट करने की ज़रूरत नहीं होती है। ये Abaya के लिए स्पेशल मिलता है। तो यहाँ पे मैंने मोटा वाला सेटन लिया है, आप देख सकते हैं इस कपड़े को, इसमें शाइनिंग भी है। तो कपड़े को मैंने चार परत में इस तरह से रख लिया है और जितनी भी हमारी लेंथ है उस हिसाब से आपको लंबाई में रखनी है। तो इसकी विड्थ ज़्यादा होती है तो हमें जो है विड्थ को ही चार हिस्से में मैंने फोल्ड कर दिया है इस तरह से। लेंथ हम यहाँ से ले लेंगे फोल्डिंग वाले हिस्से से, और मैं इस Abaya की लेंथ 59 इंच ही रख रही हूँ क्योंकि मैं ये Abaya अपनी बेबी के लिए बना रही हूँ और माशाल्लाह उसकी हाइट काफ़ी ज़्यादा है। तो यहाँ से देखिए मैंने चार हिस्से में इसे इस तरह से फोल्ड किया है। अगर एक्स्ट्रा कपड़ा हो तो आप निकाल दीजिए, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल भी एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं है। तो हम इसकी जो है चौड़ाई भी इस तरह से देखिए नाप लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने देखिए गले का निशान लगा दिया है तीन इंच पे, और शोल्डर का मैंने निशान लगा दिया नौ इंच पे। हालांकि ये साढ़े सात इंच पे है, लेकिन मैंने एक्स्ट्रा लिया, और बाकी जितना कपड़ा है वो स्लीव्स के हिसाब से बराबर है। आप चाहें तो अपनी कलाई के हिसाब से यहाँ पे साइड में निशान लगा सकते हैं। ये बाद में अगर आपको यहाँ पे बटन लगानी है साइड में तो आप लगा सकते हैं, लेकिन मैं इस Abaya में बटन नहीं लगाने वाली हूँ। तो कपड़े को हम बिल्कुल सीधा कर देंगे। हमें यहाँ पे सिर्फ नीचे के हिस्से में कटिंग करनी है। आपने देख लिया पेपर में मैंने किस तरह से कट किया है। जितनी भी हमारी ये चौड़ाई है इसका हाफ हम ले लेंगे और यहाँ पे सेंटर में बिल्कुल मार्क कर देंगे इस तरह से। और जितना हमने यहाँ पे सेंटर लिया है हाफ, इतना ही हमें यहाँ साइड में मार्क करना है और इसे हम इस तरह से निशान लगा देंगे। बहुत ही आसान इसकी कटिंग है। इसे हम कट कर लेते हैं इस तरह। तो मैंने देखिए यहाँ पे एक्स्ट्रा कपड़ा कट करके निकाल दिया है। और साइड में जो यहाँ पे एक तरफ फोल्ड वाला हिस्सा था इसे हम इस तरह से कट कर देंगे।
तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे कट कर दिया है। अब जो भी मैंने यहाँ पे पिनअप किया था उसे हम निकाल देंगे और एक हिस्सा कपड़े का हमें यहाँ पे अलग करना है क्योंकि हमें यहाँ पे गले की कटिंग करनी है। तो हम यहाँ पे जो है साढ़े पाँच इंच पे गला कट कर रहे हैं और पीछे वाला हिस्सा मैंने निकाल दिया है। इस तरह से हम कट कर देंगे। बैक नेक हमें इसमें बिल्कुल कट नहीं करनी है। इसके बाद में पेपर कैनवस पर भी हमें गले को कट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे गले की कटिंग कर ली है। इसे हमें स्टिक करना है तो हम इसे प्रेस से स्टिक कर देंगे। उसके बाद में जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है हम उसे कट करके निकाल देंगे। आपको जो भी आसान तरीका लगे नेक बनाने का आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने बैक वाला हिस्सा नीचे रखा है इसके और आगे का मैंने इस तरह से रख दिया है। हमें यहाँ पे बैक वाले हिस्से पे एक पट्टी लगानी होगी। तो जो हमारे पास ये कॉर्नर का कपड़ा निकला था हम इसी में से एक पट्टी लगा देंगे और इस पट्टी को हमें इस तरह से पीछे की तरफ लगाना है, यानी हम इसे उल्टा करके इस तरह लगाएंगे। बाद में हमें इसे पलट देना है। और मैंने पहले की वीडियो में भी इस तरह की पट्टी लगाना सिखाया है, आप चाहें तो मेरी लॉन्ग मैक्सी ड्रेस वाली वीडियो में आप देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम नेक की साइड में इस तरह Silai लगा लेंगे। इस तरह से नेक बनाना बहुत आसान हो जाता है। और एक्स्ट्रा कपड़ा जो सेंटर वाला है हम उसे कट करके निकाल देते हैं। अब हम नेक को इसके ऊपर अटैच कर देंगे। बिल्कुल सीधी Silai लगाते चले जाएंगे इसे। उसके बाद में हम यहाँ पे कट का निशान लगा देते हैं क्योंकि हमें गले को पलट लेना है। तो इस तरह से हम कट लगा देंगे इसके अंदर। उसके बाद में इसे हम टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद में हमें इसके ऊपर साइड में बहुत ही बारीक Silai लगानी है। बिल्कुल पास में से हमने यहाँ पे Silai लगाया है। तो इस तरह से देखिए हमारा नेक जो है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हमें बैक वाला हिस्सा इसके ऊपर अटैच करना है। तो मैंने नीचे बैक वाला हिस्सा रख दिया है, सेंटर का निशान भी लगा दिया है और साइड में देखिए मैंने इस तरह से पिनअप लगा दिया। बिल्कुल सीधी Silai हमें लगानी है, लेकिन हमें यहाँ पे बीच में ये पट्टी अटैच करनी है क्योंकि हमने नेक नहीं बनाया है। तो दो इंच चौड़ी मैंने ये पट्टी ली है और फोर्टीन एंड हाफ इंच मैंने लेंथ में इसे रखा है। तो इस तरह से हम पट्टी को देखिए बिल्कुल सेंटर में मिला के रख देंगे। पहले हम इसे पिनअप कर देंगे। बिल्कुल सीधी Silai हमें लगानी है। इस पट्टी को बिल्कुल इसी तरह से हमें Silai लगाते चले जाना है दोनों तरफ से। उसके बाद में हम इसे पलट लेंगे। तो इस पट्टी को देखिए इस तरह से अटैच करेंगे, नेक को बराबर करते जाएंगे और बिल्कुल सीधे Silai लगाते चले जाएंगे। अगर हम इस Abaya में नेक बनाएंगे तो फिर वो पीछे की तरफ से गर्दन दिखाई देगी, तो Abaya बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए हम ये पट्टी लगा रहे हैं। तो बिल्कुल सीधी Silai लगा के हमने देखिए इस पट्टी को लगा दिया है। पट्टी लगाने के बाद में जो ये वाला हिस्सा है हमें यहाँ पे हाफ इंच की दूरी पे Silai लगानी है। उसके बाद में हम इसे पलटेंगे। तो पहले हम हाफ इंच के गैप पे इस तरह Silai लगा लेते हैं। इसके बाद में हमें इसे इस तरह से पलट लेना है और बिल्कुल सीधी Silai हम इसके ऊपर लगा देंगे। तो हमने देखिए पट्टी भी तैयार कर ली है, हमारा शोल्डर भी अच्छी तरह Silai हो चुका है। अब ये साइड वाला हिस्सा है, आप चाहें तो इसके ऊपर पीको करा लें और चाहें तो इसके ऊपर आप लेस लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सेटन रिबन लगाने वाली हूँ। तो चलिए हम लगाना शुरू करते हैं इसे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम थोड़ा सा फोल्ड करेंगे और फिर सेटन रिबन को इसके बाद लगाएंगे।
तो इस तरह से देखिए हम इसे फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सेटन रिबन रख के लगाएंगे। सेटन रिबन लगाने का भी अलग अलग तरीका होता है। आप चाहें तो डायरेक्ट भी इसके ऊपर Silai लगा के फिर सेटन रिबन को पलट सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मुझे ये तरीका सही लगा तो इसलिए मैंने यहाँ पे इस तरह से इसे लगाना सही समझा। बिल्कुल सीधी Silai हम लगाते चले जाएंगे और जहाँ पे हमारा फोल्डिंग वाला हिस्सा होगा वहाँ पे हमें सेटन रिबन को थोड़ा सा प्लेट्स डालनी है, क्योंकि ये सेटन रिबन बिल्कुल सीधी होती है तो ये टर्न जल्दी नहीं होती है। तो यहाँ पे हमें थोड़ा थोड़ा सा झोल देना होगा। उसके बाद में हम इसे डबल Silai लगा देंगे। दूसरी तरफ भी हमें Silai लगानी है इसे। तो हमारे यहाँ पे देखिए लेस भी लग चुकी है अच्छी तरह से और ये हमारा Abaya साइड से बिल्कुल रेडी है। अब हमें इसके अंदर फिटिंग का निशान लगाना है। तो आप देख सकते हैं कितना चौड़ा ये बना है। तो अब हम इसमें फिटिंग का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे हमें हमारा जो भी शोल्डर्स है उस हिसाब से हम निशान लगाएंगे। इसे हम पहले पलट लेते हैं इस तरह। यहाँ से हम निशान लगाना शुरू करेंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पे देखिए शोल्डर मार्क किया है, मैंने यहाँ पे डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखा है। उसके बाद में जितना हमने शोल्डर रखा है उतना ही हम यहाँ पे लेंथ में भी ले लेंगे। और फिर हमें चेस्ट का निशान लगाना है। चेस्ट भी मैंने यहाँ पे डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखा है, हमारी जो भी फिटिंग है उस हिसाब से। और कमर पे हमने निशान लगाया सात इंच पे, और फिर कमर के लिए भी मैंने उतना ही यहाँ पे एक्स्ट्रा रखा है डेढ़ इंच। इस लाइन को हम मिला देंगे यहाँ से। उसके बाद में आप चाहें तो हिप तक निशान लगाएं या फिर नीचे तक। तो मैं यहाँ पे सीधा नीचे तक निशान लगाने वाली हूँ, यानी यहाँ से हमें जितना भी घेरा चाहिए उतना निशान लगाने के बाद में हम बिल्कुल क्रॉस में ए लाइन जैसा कटिंग करते हैं फ्रॉक की, उस तरह से हम यहाँ पे मार्क कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे देखिए मेजर टेप को बिल्कुल क्रॉस रखा है और इसे हम इस तरह से मार्क कर देंगे। तो हमने जो मार्क किया है उस पर ही हमें Silai लगानी है। तो मैंने देखिए यहाँ पे मार्क कर दिया है और चौड़ाई भी हम नाप लेंगे, हमें जितनी चाहिए उस हिसाब से हम रख सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी मार्किंग हो चुकी है और बिल्कुल इसी तरह से हम पीछे की तरफ भी निशान लगा लेंगे। तो मैंने यहाँ पे देखिए दोनों डॉट पे निशान लगा लिया है और इसे हम पलट लेंगे। और पलटने के बाद में दोबारा हम एक बार इसे मेजर करेंगे। तो यहाँ पे हम शोल्डर नाप लेते हैं, उसके बाद में चेस्ट का निशान भी हमें करना है। तो यहाँ पे मैंने देखिए बराबर पे बिल्कुल निशान लगा दिया है। कमर का भी निशान हमें इसी तरह से लगाना है, दोनों को हम मिला देंगे। इसके बाद में हमें नीचे हिस्से में निशान लगाना है, यानी कमर के बाद से पहले हम इसे फोल्ड कर लेते हैं आगे। कमर के बाद से हम नीचे की तरफ निशान लगाएंगे बिल्कुल इस तरह से। तो मार्किंग हो गई है और जो हमने मार्क किया है बिल्कुल इसी पे हमें Silai लगानी है। तो इस Silai को आपको डबल करनी है। जो भी हमारी मार्किंग है उसके ऊपर हम Silai लगाते चले जाएंगे। दोनों तरफ की Silai हमें इसी तरह से लगानी है। तो यहाँ पे देखिए मेरी Silai लग चुकी है, हमारा Abaya बिल्कुल रेडी हो चुका है। और ये बनने के बाद में आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। बहुत ही कम वक्त में हमने इस Abaya को तैयार किया है। तो आप घर पर ही ऐसा Abaya बना सकते हैं, आपको टेलर को भी देने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बस आप इसमें ध्यान रखिए कि आप जब भी कपड़ा ख़रीदें butterfly abaya बनाने के लिए तो आप फिफ्टी नाइन विद वाला ही कपड़ा लें, तो उसमें आपको आसानी हो जाएगी बनाने में। इसी तरह से अलग अलग Abaya और Scarf की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करें। तो चलिए हम इस Abaya को बनाना सीखते हैं बहुत ही आसान तरीके से।
तो इस Abaya के लिए मैंने यहाँ पे जॉर्जेट का फैब्रिक लिया है। ये जो है बबल जॉर्जेट फैब्रिक है जो कि आसानी से आपको मिल जाएगा। ये थोड़ा सा मोटा होता है और यहाँ पे मैंने जो है बहुत ही कम विद वाला फैब्रिक लिया है। नॉर्मली आपको आसानी से ये फैब्रिक मिल सकता है और अगर आपके पास नहीं है तो आप क्रैप फैब्रिक से भी बना सकते हैं। और ज़्यादातर मैं जो है वो चार मीटर तक फैब्रिक लेती हूँ Abaya बनाने के लिए। साढ़े तीन मीटर में भी ये Abaya बन सकता है, लेकिन जब हम Abaya बनाते हैं तो कपड़ा कम ना पड़े, इसीलिए मैं ज़्यादातर चार मीटर ही फैब्रिक लेती हूँ। तो इस कपड़े की जो विद है वो फोर्टी थ्री इंचेस है, जो कि नॉर्मली हर कपड़े की होती है। और अगर आप अलग से ख़रीद रहे हैं तो आपको जो है वो सेवेंटी विद वाला फैब्रिक मिल जाएगा। तो हम यहाँ पे जो है वो एक्सेल साइज़ में Abaya बनाएंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पे रेडीमेड Abaya लिया है जिसकी चौड़ाई जो है वो एक्सेल में है। तो आप कोई भी ऐसा Abaya ले सकते हैं, किसी का भी ले सकते हैं जो कि एक्सेल में है। तो मैं जो है इसी साइज़ में आज आपको बनाना सिखाऊंगी। सबसे पहले हम जो है रेडीमेड Abaya से जो है मेजरमेंट लेना सीख लेंगे, उसके बाद में हम इसकी कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर देखिए फैब्रिक को आ, मैंने यहाँ पर इस तरीके से रखा है। इसे हम पहले डबल फोल्ड करेंगे, लंबाई में हमें इसे फोल्ड करना है। तो यहाँ पे देखिए इसे इस तरह बराबर करेंगे और फिर सबसे पहले हम इस Abaya में जो है वो बैक की कटिंग करेंगे, बाद में फ्रंट की कटिंग करेंगे। तो लेंथ हम इस तरीके से ले लेंगे। देखिए जैसे मैंने यहाँ पे रखा है फोल्ड करके, जितनी भी लेंथ रहेगी उसमें हम टू इंच एक्स्ट्रा लेंगे और फैब्रिक को मैंने यहाँ पे अलग कर दिया है। तो डबल फोल्ड यहाँ पे है फैब्रिक। जब हम यहाँ पे मेजरमेंट लगाएंगे तो सबसे पहले हमें जो है वो शोल्डर का मार्क करना होता है, वो मैं आपको आगे बताऊंगी किस तरीके से आप इसके अंदर लेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे फैब्रिक को सीधा कर लेंगे। तो यहाँ पे डबल फोल्ड करने के बाद में थोड़ा सा क्रॉस है फैब्रिक, तो हम यहाँ पे मार्क करेंगे और फिर इसकी हम कटिंग कर लेंगे। तो इस तरीके से आपको कपड़े को जो है वो सीधा कट कर लेना है। इसके बाद में हम निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे हम शोल्डर ले लेते हैं। तो शोल्डर मैं यहाँ पे नाइन इंच रख रही हूँ। तो जितना हमने शोल्डर लिया है लंबाई में भी हम इतना ही रखेंगे, यानी एक बॉक्स की तरह आपको बनाना होगा। तो देखिए इस तरह हमने जो है नाइन इंच पे निशान लगा दिया। अब हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो चेस्ट यहाँ पे हम ट्वेल्व इंच रख रहे हैं और टू इंच हमने एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए लिया है, यानी टोटल हमने यहाँ पे फोर्टीन इंच रखा है। देखिए इस तरीके से आपको जो है यहाँ पे स्क्रीन पे दिखाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि मेरा कैमरा जो है वो ब्लर हो गया है। आगे मैं आपको दिखाऊंगी क्लियर किस तरीके से मैंने मार्क किया है, बस मैं आपको इस तरीके से समझा रही हूँ। और मैंने यहाँ पे नेक जो है वो सवा तीन इंच रखा है, शोल्डर हाफ इंच हम यहाँ पे डाउन करेंगे और यहाँ पे हम क्रॉस कर देंगे। तो बस आप सुनते रहिए मैं क्या बोल रही हूँ, क्योंकि आगे मैं आपको साफ ये दिखाऊंगी। उसके बाद में हम यहाँ से सेवन इंच तक मार्क करेंगे। हमारी जो यहाँ पे वेस्ट का राउंड रहेगा, यहाँ पे हम सिर्फ हाफ इंच ही कम करेंगे, यानी साढ़े ग्यारह इंच हमने गोलाई में रखा है, क्रॉस करेंगे और दो इंच हम यहाँ पे अलग से मार्जिन के लिए रखेंगे। तो नॉर्मली हम जैसे कटिंग करते हैं सादा Abaya जो है बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पे हम शेप देंगे। देखिए आर्म होल का तो यहाँ पे इतनी मार्किंग हमने कर दी है। उसके बाद में कमर से लेके नीचे तक हम डायरेक्ट क्रॉस में करके जॉइंट कर देंगे। तो यहाँ पे हम मेजर टिप को रखेंगे क्रॉस में और बस फ्लेयर के लिए जितना कपड़ा है उसी हिसाब से हम इसके अंदर मार्किंग कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने क्रॉस किया है। इसी तरह हम Silai के लिए भी दो इंच एक्स्ट्रा रखेंगे और फिर यहाँ पे हम मार्किंग करेंगे। तो देखिए बहुत ही आसान तरीका है। इसके बाद इसे हम इस तरह ले लेते हैं और फिर दो इंच हम यहाँ से नीचे की तरफ से ऊपर की तरफ करेंगे, यानी दो इंच हम यहाँ मार्क करने के बाद में क्रॉस करेंगे ताकि हमारा जो Abaya है वो साइड से ना लटके। तो हम यहाँ पे इस तरह जो है वो इसकी कटिंग करेंगे। तो मार्किंग मैंने कर दी, मैं आपको क्लियर दिखा देती हूँ। देखिए मैंने इस तरीके से मार्किंग की है। कैमरा जो है वो सही से नहीं हो रहा था, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसकी टोटल जो है मार्किंग मैंने इस तरीके से की है। तो ये अब आप जो है थोड़ा सा देख पा रहे हैं, इसकी हमने कटिंग यहाँ पे कर दी है। अब हम यहाँ पे फ्रंट वाला पार्ट लेंगे तो इसकी लंबाई के हिसाब से हम फैब्रिक को कट करके अलग कर देंगे, लेकिन बाद में हम इसकी मार्किंग करेंगे। इसके बाद जो बचा हुआ फैब्रिक है इसमें से हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो उसके लिए हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे, फिर दोबारा फोल्ड करेंगे, यानी हमें जो है फोर फोल्ड में फैब्रिक को रख देना है। तो यहाँ पे हमें जो है इसकी चौड़ाई देखनी है कि कितनी यहाँ पे इसकी विद आ रही है, तो वो टेन इंच है जो कि बराबर है हमारे लिए। तो देखिए यहाँ पे फैब्रिक को मैंने कुछ इस तरीके से रखा है। अब हम यहाँ पे तीन इंच पे मार्क करेंगे और यहीं से हम शेप दे देंगे। उसके बाद में हम जो है स्लीव्स की लेंथ ले लेते हैं। तो यहाँ पे हम स्लीव्स थोड़ी सी ज़्यादा लंबी रखेंगे। तो यहाँ पे मैंने जो है वो ट्वेंटी फाइव इंच रखना है, हमारी रेडी जो लेंथ रहेगी। एक्स्ट्रा हम टू इंच रखेंगे, यानी टोटल हमें जो है लंबाई में ट्वेंटी सेवन इंच रखना है। और हम आगे की तरफ से बिल्कुल सीधा रखेंगे क्योंकि हमें इसके अंदर इलास्टिक लगानी है। और फिर इतना करने के बाद में हम इसकी कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पे हमने स्लीव्स के लिए फैब्रिक को अलग कर दिया है, यहाँ पे शेप दे देंगे और फिर यहाँ से भी फैब्रिक को हम अलग कर देंगे। तो यहाँ पे हमने इसे अलग कर दिया है, नॉच भी लगा देंगे बीच में और फिर इसे हम खोलेंगे और फ्रंट पार्ट में हम यहाँ पे अलग से शेप दे देंगे। इसी तरह हमने जो है Abaya में भी अलग से मार्किंग की है जो कि आपको उस वक्त नहीं दिखाई दी होगी। तो यहाँ पे हमने स्लीव्स की कटिंग कर दी है। अब हम यहाँ पे फ्रंट वाला पार्ट लेंगे और इसके बिल्कुल सेंटर में हम निशान लगाएंगे और इसकी जो लंबाई रहेगी वो हमारी कमर तक का हिस्सा रहेगा, यानी 14 या फिर आप 15 इंच कर सकते हैं जहाँ पे हमारी प्लेट्स दिखाई देगी। तो लंबाई में हम यहाँ पे बिल्कुल सेंटर में मार्क करेंगे। तो ये हमारा जो है Abaya का जहाँ पे हम नेक कटिंग करेंगे ये हिस्सा हो गया। तो इसे इतना करने के बाद में आपको खोल लेना है। अगर आपको निशान नहीं लगाना है तो आप प्रेस करके भी यहाँ पे निशान लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सेंटर पे निशान लगाया, यहाँ पर भी आपको बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन मैं आगे आपको दिखा दूँगी। इसके बाद में हम यहाँ पे जो है दो दो इंच के करीब में मार्क करेंगे, यानी टोटल हमें बीच वाला हिस्सा 4 इंच के करीब में छोड़ देना है। उसके बाद में हम दो दो इंच पे मार्क करेंगे, जो कि हमें प्लेट्स डालनी है। तो यहाँ पे हम 2 इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ पर भी हम 2 इंच पे मार्क करेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से इसके अंदर हम मार्किंग करते जाएंगे, यानी जितने प्लेट्स आपको डालने हैं उस हिसाब से आपको मार्किंग कर लेनी है और लंबाई के हिसाब से आपको मार्किंग करनी है। उसके बाद में हमने जो 14 इंच लिया था इसे हम यहाँ पे देखिए बराबर कर रहे हैं ताकि हमारी जो प्लेट्स है वो सब इक्वल आए। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरीके से मार्क किया है। पहले हमने सेंटर वाली लाइन मार्क की है, उसके बाद में हमने जो है दो दो इंच का गैप देते हुए सब मार्किंग कर ली है। तो बीच में हमें टोटल जो है वो 4 इंच छोड़ देना है। उसके बाद में दो दो इंच करके हमने मार्किंग की है। अगर आपको 2 से ज़्यादा प्लेट्स और डालनी है तो आप जो है इसके अलावा भी और जो है वो लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। तो जो हमने दो दो इंच की मार्किंग गैप दे के की है, यहाँ पे हम उसे सीधा करेंगे। देखिए इस तरीके से हम 14 इंच के करीब में करते हुए इसे मिला देंगे। तो इस Abaya में हम जो है वो simple प्लेट्स ही बना रहे हैं, लेकिन अगर आपको जो है वो बॉक्स टाइप बनाना है तो आपको 2 की बजाय 3-3 इंच लेना होगा। तो यहाँ पे मैंने 2-2 इंच लिया है और 2 प्लेट्स मैंने बना दी है। तो देखिए इस तरीके से आपको बनाना है। जो हमने 2 इंच मार्क किया है ना, उसके बिल्कुल बीच में से हम यहाँ कपड़े को पकड़ेंगे और 1-1 इंच की दूरी पर से इस तरह हम पिन लगाएंगे। यानी जो हमने ये पिन लगाया है यहीं पर हमें Silai लगानी है। 1-1 इंच की दूरी पर से हम Silai लगाएंगे तो हमारी जो प्लेट्स है एकदम क्लियर दिखाई देगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने मार्क किया है। अब ये लास्ट वाली प्लेट पर भी हम इसी तरीके से पिन लगा देंगे। ये सिर्फ आपको बताने के लिए मैं यहाँ पे पिन लगा रही हूँ ताकि आपकी समझ में आ जाए, नहीं तो अगर आप चाहें तो इसे डायरेक्ट भी पकड़ के Silai लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको Silai लगानी, देखिए यहाँ पे इतनी इतनी दूरी पे बीच का हिस्सा बिल्कुल छोड़ देना है। तो देखिए बीच में यहाँ पे 4 इंच में आपको बिल्कुल ही प्लेट्स नहीं डालनी। ये हमारा जो है बिल्कुल, अ, सेंटर वाला हिस्सा जहाँ पे हम नेक की कटिंग करेंगे। उसके बाद में हमने 2-2 इंच के गैप पे निशान लगाया है और फिर यहाँ पे प्लेट्स को डाला है। और जब हम Silai लगा देंगे उसके बाद में ये कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए कुछ ये इस तरीके से दिखाई देगा। जब इतना आप कर लेंगे उसके बाद में, अ, जो है आपको फ्रंट वाले हिस्से की कटिंग करनी है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह आपको कर लेना है। उसके बाद में हाफ फोल्ड करना है इसे और फिर जो हमने बैक वाला हिस्सा कट किया था इसके ऊपर हम रखेंगे और फिर हम इसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए कुछ इस तरह आपको करना है। मैं आपको Silai करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहा है जो मैंने मार्किंग की है। और यहाँ पे 14 इंच तक मैंने लंबाई में रखा है और मैंने बीच का हिस्सा बिल्कुल प्लेन छोड़ दिया नेक के लिए। और साइड साइड में हम दो दो प्लेट्स यहाँ पे बनाएंगे। तो यही अगर आप ज़्यादा प्लेट्स बनाना चाहें तो वो आपकी मर्ज़ी है, आप जैसा डिज़ाइन देना चाहते हैं अपने Abaya को आप दे सकते हैं। और मैं यहाँ पे जो है वो simple, अ, प्लेट्स दे रही हूँ, लेकिन अगर आपको जो है वो बॉक्स टाइप प्लेट्स देने हैं तो आपको जो है थोड़ा सा कपड़ा और ज़्यादा लेना होगा और चौड़ाई में से फोल्ड करना होगा। देखिए इस तरीके से मैंने इसमें Silai लगाई है। तो सारी Silai पहले हम लगा देते हैं एक साथ में।
तो दो प्लेट्स पे मैंने यहाँ पे Silai लगा दी है। इसे मैं आपको पलट के दिखाती हूँ किस तरीके से ये दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Silai के बाद में ये कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। इसके बाद में अगर आप इसे प्रेस करेंगे तो ये जो प्लेट्स है वो अच्छी तरीके से बैठ जाएगी। तो सारे प्लेट्स के ऊपर मैंने यहाँ पे Silai लगा दी है। इसके बाद में इसे हम इस तरह बराबर रखेंगे। तो यहाँ पे आपको जब कटिंग करना है तो बिल्कुल सेंटर पार्ट आपका जो है वो बिल्कुल बीच में आना चाहिए, इसलिए हमने पहले से ही मार्किंग की थी। तो यहाँ पे मैंने फैब्रिक को कुछ इस तरीके से रख दिया है। अब हम यहाँ पे बैक वाला हिस्सा लेंगे और इसके ऊपर हम बराबर रख देंगे। तो देखिए इस तरह आपको एकदम सही से रखना है और फिर हम इसकी कटिंग करेंगे, यानी सेम साइज़ का हमें कट कर देना है। तो इस Abaya को बगैर स्किप किए हुए देखिएगा। अगर आपको समझ में कुछ भी नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगी आपको शॉर्ट वीडियो बना के दिखाने की, तो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। तो ये नीचे वाला हिस्सा है, देखिए यहाँ पे मैंने कटिंग कर दी है इसकी। इसके बाद में हम यहाँ पे जो है फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर देंगे। यहाँ पे बस हल्का सा ही देना है हमें, बहुत ज़्यादा नहीं गहरा करना है। तो यहाँ पे मैंने इसकी कटिंग कर दी। अब हम इसके अंदर जो है वो नेक की कटिंग करेंगे। चौड़ाई हम सवा तीन इंच पे मार्क करेंगे और लंबाई हम यहाँ पे सेवन इंच पे मार्क करेंगे और फिर यहाँ पे हम शेप दे देंगे। तो नेक डिज़ाइन भी आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे हल्का सा वी शेप दिया है, आप चाहें तो राउंड बना सकते हैं या फिर आप छोटा सा राउंड नेक करके आप सामने की तरफ बटन भी कर सकते हैं। मैंने बहुत सारे Abaya में जो है अलग अलग डिज़ाइन आपको गले की जो है वो बनाना सिखाया है। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो Abaya फ्रंट पार्ट आप इसका देख सकते हैं, इसे हम प्रेस करेंगे और फिर हम यहाँ पे सबसे पहले नेक को रेडी करेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पे पेपर पेस्टिंग कटिंग की है, फैब्रिक पे मैंने स्टिक कर लिया है और यहाँ पे मैंने नेक को रेडी कर लिया है। अब हम यहाँ पे शोल्डर ज्वाइंट करेंगे। उसके लिए हम यहाँ पे अलग से एक जो है स्ट्रिप कट करेंगे, क्योंकि रेडीमेड Abaya में ये स्ट्रिप जो है वो लगी हुई रहती है, आपने अक्सर देखा होगा। एक हम यहाँ पे टू पॉइंट फाइव इंच चौड़ी स्ट्रिप को कट करेंगे, बिल्कुल सीधा जितना हमारा शोल्डर रहेगा बिल्कुल उतना ही रखेंगे। और Silai करने के लिए हम यहाँ पे एक Silai लगाएंगे और उससे पहले हम यहाँ पे इस स्ट्रिप पे एक Silai लगा देंगे। तो मैं आपको बताऊंगी कैसे। तो यहाँ पे देखिए मैंने Silai लगा दिया है और Abaya को हम इसी तरीके से रखेंगे जैसे हम शोल्डर जॉइंट करते हैं। बस हमें जो फ्रंट वाला नेक है उसके ऊपर इस पट्टी को रखना है और यहाँ पे एक Silai लगा देना है। और यहाँ पे देखिए मैंने Silai लगा दिया है। अब हम इसे पलट देंगे। तो बैक साइड में इसे इस तरीके से पलटना है। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ करके।
तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे Silai लगानी होगी। यहाँ पे हम दो Silai लगाएंगे, इसे सीधा करेंगे और प्रेस से हम अच्छी तरीके से बिठा देंगे और यहाँ पे एक स्टिच लगा देंगे। और फ्रंट नेक में हम यहाँ पे तुरपाई कर देंगे साइड में। तो चलिए मैं आपको Silai करके दिखा देती हूँ किस तरीके से हम इसके ऊपर Silai लगाएंगे, क्योंकि ये हिस्सा आपका जो है वो बिल्कुल सही बैठना चाहिए। तो यहाँ पे इसे हम सीधा करेंगे। सबसे पहले हम शोल्डर के ऊपर ही एक Silai लगाएंगे। तो जो हमने पट्टी यहाँ पे अटैच की है उसी के ऊपर हम Silai लगा देंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारी एक Silai हो चुकी है। इसके बाद में हमें इसके ऊपर जो है वो एक और Silai लगानी है। तो इसे हम अब इतना करने के बाद में टर्न करेंगे और फिर ये जो हमने स्ट्रिप लगाई है उसी के ऊपर हम दोबारा से एक और Silai लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने Silai लगा दी है और ये नेक बनने के बाद में कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। तो आपने अक्सर देखा होगा रेडीमेड में ऐसे ही नेक बना हुआ होता है, इसके अंदर जो है वो गोलाई नहीं दी जाती है, लेकिन अगर आपको देना है तो वो आप दे सकते हैं। तो यहाँ पे हमने इतना रेडी कर दिया है। तो आप जो है यहाँ पे बटन्स बाद में लगा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने इलास्टिक लिया है स्लीव्स के लिए। यहाँ पे दो तरह के इलास्टिक है, तो आप जो है एक इंच चौड़ी भी लगा सकते हैं या फिर हाफ इंच चौड़ी भी लगा सकते हैं, जो आपको पसंद है उस हिसाब से आप लगा सकते हैं। तो नाप लेने के लिए आपको अपनी कलाई पे इस तरीके से मेजर टेप को घुमा देना है और थोड़ा सा हम ढीला ही रखेंगे। तो यहाँ पे मेरी जो गोलाई है वो आठ इंच तक आ रही है। तो इसी के अंदर हमारा Silai वाला भी हो जाएगा, यानी एक्स्ट्रा हमें Silai के लिए इलास्टिक को नहीं लेना है। तो यहाँ से यहाँ तक हम आठ इंच पे मार्क करेंगे, लेकिन हम इलास्टिक को कट नहीं करेंगे, सिर्फ हम मार्किंग ही करेंगे। और मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से आपको ये स्लीव्स को रेडी करना है। तो आप लोग अच्छे से देखिएगा, वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा। आप चाहें तो डायरेक्ट इलास्टिक से भी ऐसे नाप ले सकते हैं, बस आपकी कलाई से बिल्कुल टाइट नहीं रहे, हल्का सा हम लूजिंग देंगे और फिर हम मार्क करेंगे। अगर आप एकदम टाइट मार्क करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा जो है वो हाफ इंच लेना होगा Silai के लिए। तो यहाँ पे मैंने देखिए एक्स्ट्रा दो इंच मार्क किया है। इलास्टिक को जो हम फोल्ड करके अंदर फैब्रिक के अंदर डालेंगे उसके लिए मैंने यहाँ पे दो इंच के करीब में निशान लगा दिया है। इस तरीके से आपको फोल्ड करना है और फिर यहाँ पे इतना आपको फोल्ड करना है। देखिए अगर आप चौड़ी वाली इलास्टिक लगा रहे हैं तो आपको थोड़ा सा चौड़ा फोल्ड करना है यहाँ पे इस तरीके से कि आपकी इलास्टिक जो है वो अंदर की तरफ चली जाए। अगर आप जो है वो पतली वाली इलास्टिक लगा रहे हैं तो इसके हिसाब से आपको फोल्ड करना होगा। तो मैं यहाँ पे जो है वो हाफ इंच के हिसाब से जो है फोल्ड करूँगी, लेकिन अगर आपको जो है एक इंच के हिसाब से फैब्रिक को फोल्ड करना है तो आपको जो है इसमें कम से कम साढ़े तीन से चार इंच तक आपको एक्स्ट्रा फैब्रिक लेना होगा, क्योंकि मैंने यहाँ पे हाफ इंच के लिए दो इंच एक्स्ट्रा लिया है, तो उसके हिसाब से आपको थोड़ा फैब्रिक ज़्यादा लग सकता है। तो इसकी चौड़ाई देख सकते हैं आप, यहाँ पे दो इंच के करीब मैंने एक्स्ट्रा छोड़ा है, यानी टोटल आपको रेडी होने के बाद में जितनी भी आपकी लंबाई आती है उससे आपको एक्स्ट्रा दो इंच रखना है इलास्टिक के लिए। हम यहाँ पे मार्किंग कर लेंगे जहाँ पे हमें सिलाई लगानी है, तो दो दो इंच के हिसाब से हम यहाँ पे मार्क करेंगे। इसके बाद में हम इसे सीधा कर लेंगे, तो हमारी जो ये लाइन रहेगी वो सिलाई वाली लाइन हो जाएगी। तो हम क्या करेंगे, इलास्टिक को लेंगे, इसके अंदर डालेंगे और डबल फोल्ड करते हुए पहले हम यहाँ पे अटैच करेंगे इलास्टिक को। तो यहाँ पे आपको पहले पक्का कर लेना ताकि आपकी इलास्टिक जो है वो लगाते वक्त बिल्कुल भी ना हिले। और फिर हम फैब्रिक को इस तरीके से रखेंगे, जो हमने मार्क किया है फैब्रिक को फोल्ड करने के बाद उसी मार्किंग पे रखेंगे और आपको जो है वो सिलाई लगा देनी है। बस आपको ध्यान रखना है कि आपकी जो सिलाई है वो इलास्टिक के ऊपर नहीं आनी चाहिए, थोड़ा सा आपको गैप रखना है इलास्टिक और फैब्रिक के बीच में। तो यहाँ पे इसे हम बिल्कुल बराबर करते जाएंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगाते चले जाएंगे। तो इलास्टिक को हमने यहाँ पे कट नहीं किया, अंदर ही छोड़ दिया है। इतना करने के बाद में इलास्टिक को हम बाहर की तरफ निकालेंगे। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमें खींच लेना है बाहर की तरफ, और हम इतना खींचेंगे जहाँ पे हमारा निशान हमें दिखाई दे, जो हमने मार्किंग की है आठ इंच पे। तो देखिए अभी थोड़ा सा और इसे खींचेंगे तो यहाँ पे हमारी मार्किंग दिखाई दे रही है। तो हमें फैब्रिक को वहीं तक रखना है और फिर सेम उसी निशान पे हम सिलाई लगाएंगे। तो इतना हम बराबर करते हुए यहाँ पे इलास्टिक को हम अटैच कर देंगे और जो एक्स्ट्रा इलास्टिक रहेगी वो हम अलग कर देंगे कट करके। इसके बाद में हमें इसे बराबर कर लेना, इसे हम खींच देंगे तो सारे जो गैदर्स है वो बराबर हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे आपकी जो स्लीव्स की वो डिज़ाइन है इलास्टिक की बिल्कुल अच्छी से आ गई है। तो इसे मैं आपको रख के दिखा देती हूँ। तो देखिए कुछ इस तरीके से ये दिखाई दे रही है। तो दोनों स्लीव्स को हम कुछ इसी तरीके से रेडी करेंगे। मैंने यहाँ पे रेडी करके रख दिया है पहले से ही। अब हम यहाँ पे स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो इस तरीके से आपको अटैच करना है। देखिए स्लीव्स को रखना है, इसे यहाँ पे पलट देंगे और उल्टा करके रखने के बाद में हम यहाँ पे इसमें सिलाई लगा देंगे। दोनों स्लीव्स को अटैच करने के बाद में आपको फाइनल सिलाई लगानी है साइड में। तो हम यहाँ पे साइड की सिलाई लगा देते हैं। तो यहाँ पे हम फैब्रिक को बराबर करते जाएंगे और सिलाई लगा देंगे। तो Abaya जो है वो लूज़ ही अच्छा लगता है। तो हम जो है यहाँ पे बिल्कुल भी फिटिंग की सिलाई नहीं करेंगे, जैसे हमने मार्किंग की है उस हिसाब से हम इसके अंदर सिलाई लगाते चले जाएंगे। तो यहाँ पे जो है मैंने बहुत ही आसान तरीके से आज आपको ये Abaya को बनाना सिखाया है। तो जब भी आप साइड की सिलाई लगाएं तो आप डबल सिलाई ज़रूर करें, क्योंकि सिंगल सिलाई अगर आप लगाएंगे कभी आपका जो Abaya की सिलाई अगर एक भी निकल गई तो वो खुल जाता है। तो अगर आप डबल सिलाई करेंगे तो वो मजबूत रहता है। तो एक तरफ की सिलाई हमने यहाँ पे कर दी है, सेम इसी तरीके से हम दूसरी तरफ भी करेंगे और लास्ट में हम यहाँ पे बॉटम की सिलाई लगा देंगे। तो बॉटम के लिए हमें बस डबल फोल्ड करना है और पूरा हम घेरे में इस तरीके से फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे।
Abaya कट करते वक्त आपको जो है वो लंबाई में एक से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा हमेशा छोड़ना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी वो ऊपर नीचे हो जाता है। तो यहाँ पे हम जो है वो नेक की तुरपाई इस तरीके से कर देंगे। तो हम यहाँ पे जो है इस तरीके से बटन भी रेडीमेड बना सकते हैं। दुकान पे आप ऑर्डर देंगे तो वो आराम से बन जाती है, या फिर अगर आपके पास ऐसी बटन घर पे है तो आप फैब्रिक से भी बना सकते हैं। देखिए इस तरीके से आप बना के अपना काम चला सकते हैं। तो आपको फैब्रिक को स्क्वायर में करना है और धागे को इसके बिल्कुल राउंड राउंड इस तरीके से घुमाना है और फिर इसमें हम गांठ लगा देंगे। एक्स्ट्रा जो भी फैब्रिक रहेगा वो हम कट करके निकाल देंगे। तो यहाँ पे आपकी जो है वो बटन बिल्कुल रेडी हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पे आपको Silai करके लगाना है। तो यहाँ पे हम दो दो बटन लगा रहे हैं और मैंने जो फ़ोटो में शेयर किया था वो जो है बटन अलग तरीके से लगी हुई है। जैसा आपको पसंद है आप अपने हिसाब से बटन को लगा के रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपने Abaya को कुछ इस तरीके से रेडी किया है। मुझे कुछ बटन जो है इस तरीके से लगाना अच्छा लग रहा था और ये आप स्लीव्स देख सकते हैं। तो हमने जो है यहाँ पे स्लीव्स को थोड़ा सा लंबा रखा है। अगर हम टाइट रखते तो हमारी जो इलास्टिक की स्लीव्स है वो बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। तो पहनने के बाद में ये स्लीव्स देखिए कुछ इस तरीके से दिखाई दे रही है। बिल्कुल रेडीमेड Abaya हमने तैयार किया है। अगर आप मार्केट से लेंगे जाके तो भी आपको इसी तरीके से पड़ेगा, लेकिन अगर आप घर पे बनाएंगे तो बिल्कुल सस्ते में आप इसे रेडी कर सकते हैं और बहुत कम वक्त में आप इस Abaya को बना सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इस Abaya को चार मीटर फैब्रिक में रेडी किया है और घर पर ही मैंने बटन भी बनाए हैं और मैंने यहाँ पे दो दो प्लेट्स डाले हैं। आप चाहें तो तीन तीन प्लेट्स भी डाल सकते हैं।
करने वाली हूँ दोबारा।
से प्लेटेड Abaya, लेकिन इस बार मैं जो है इलास्टिक वाली स्लीव्स बनाने वाली हूँ उसके साथ में। और ये Abaya जो है आप बहुत ही जल्दी तैयार कर सकते हैं। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इस Abaya को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चार मीटर जो है क्रैप का फैब्रिक लिया, साथ में हम जिप भी लेंगे इसके अंदर। और सबसे पहले जो है इस फैब्रिक की मैं आपको विड्थ बता देती हूँ। मैं जो भी फैब्रिक इसमें यूज़ करती हूँ Abaya बनाने के लिए वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और हल्का होता है और बहुत ज़्यादा महंगा भी नहीं होता है। आसानी से जो है आप ले सकते हैं। ड्रेस मटेरियल के लिए जो भी फैब्रिक आता है इस तरह का वो आप यूज़ कर सकते हैं Abaya बनाने में। तो इसकी जो विड्थ है वो फोर्टी फोर इंचेज़ है, बहुत ज़्यादा नहीं है। नॉर्मल जैसे हम ड्रेस का फैब्रिक ख़रीदते हैं उसी फैब्रिक से हम ये Abaya रेडी करेंगे। तो सबसे पहले हमें जो है इसे इस तरीके से फ़ोल्ड करना है लंबाई में। तो इस तरह हम इसे फ़ोल्ड करके दो हिस्से में कट करेंगे, यानी हमें इसमें फ्रंट और बैक दोनों अलग-अलग से कट करना है। तो आपकी जितनी भी लंबाई उस हिसाब से हम फैब्रिक को यहाँ पे मार्क कर देंगे। एक इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे फोल्डिंग के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये खुला वाला हिस्सा है और उस तरफ जो है वो बंद वाला हिस्सा है। तो सबसे पहले हम इसमें लंबाई के हिसाब से कपड़े को कट करके अलग कर देंगे। इस तरह का जब हम Abaya बनाते हैं तो इसमें हम एक साथ में दोनों पीस नहीं कट कर सकते हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पे पहले एक सिंगल पीस जो है वो अलग कर दी है। ये हमारा बैक वाला हिस्सा रहेगा। तो इसके ऊपर हम जो है दोबारा से एक और पीस रखेंगे और फ्रंट वाला पीस भी जो है लंबाई के हिसाब से हम सेम कट करके अलग करेंगे।
तो आप चाहें तो एक साथ में दोनों पीस अलग कर सकते हैं, लेकिन मेजरमेंट हम अलग अलग ही करेंगे दोनों के ऊपर। तो यहाँ पे देखिए सिंगल पीस आपको मैं दिखा देती हूँ। इसके बाद में हम इसके अंदर मेजरमेंट लगा देते हैं। तो ये बैक वाला हमारा हिस्सा हो गया। तो यहाँ से यहाँ तक हमें शोल्डर की जो है वो लंबाई ले लेनी है। आपका नॉर्मल अगर शोल्डर सेवन या फिर सेवन पॉइंट फाइव है तो आप यहाँ पे एट या एट पॉइंट फाइव ले सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे नाइन इंच ले रही हूँ। उसके बाद में यहाँ पर भी हम नाइन इंच पर ही मार्क करेंगे। ये Abaya जो है मुझे बहुत ज़्यादा लूज़ बनाना है, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा लूज़ ही रखा है। और फिर यहाँ से यहाँ तक हम ट्वेल्व इंच में मार्क कर देंगे, यानी जितना भी आपका चेस्ट की गोलाई रहेगी उसके अंदर दो से तीन इंच हम एक्स्ट्रा ले लेंगे चौड़ाई के लिए। नेक की चौड़ाई हमने तीन इंच ली है। उसके बाद में शोल्डर हम इस तरह से डाउन कर देंगे हाफ इंच और फिर यहाँ पे हम आर्म होल का निशान लगा देंगे राउंड में। इसके बाद में हमें जो है हमारी कमर तक का निशान लगा लेना। यहाँ से यहाँ तक आप सिक्सटीन इंच ले सकते हैं, देखिए यहाँ पे, और अगर आप यहाँ से यहाँ तक करेंगे तो सेवन इंच तक रहेगा। और फिर जितना भी हमारा चेस्ट रहेगा उससे हम हाफ इंच ही सिर्फ अंदर की तरफ करेंगे, बहुत ज़्यादा इसमें शेप नहीं देना है। और एक इंच मैंने एक्स्ट्रा जो है वो सिलाई के लिए रखा है। उसके बाद में यहाँ पे निशान लगा देंगे। अब इसके बाद से जो भी लंबाई इसकी रहेगी वो डायरेक्ट हम क्रॉस करके निशान लगाएंगे, यानी कपड़े की जितनी भी विध है वो हम चौड़ाई में घेरे के लिए रख लेंगे। तो बिल्कुल सीधी इसकी कटिंग रहती है। तो यहाँ से यहाँ तक हम कॉर्नर पे इस तरह मेजर टिप को रखेंगे और मार्किंग कर देंगे। इसके बाद में हमें नीचे से थोड़ा सा दो इंच तक ऊपर की तरफ कर देना है और यहाँ पे हम हल्का सा क्रॉस में निशान लगाएंगे ताकि ये कोना जो है वो नहीं लटके। बाद में हम इसकी जो है कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने पूरा निशान लगा दिया, ये हमारा बैक का निशान हो गया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। मैंने यहाँ पे इसकी कटिंग भी कर दी है। और इसके बाद में हमें जो है फ्रंट वाले हिस्से की कटिंग करनी है। तो बैक हम कटिंग करके पहले साइड में रख देंगे। तो ये हमारा फ्रंट वाला हिस्सा हो गया। फ्रंट वाले हिस्से को हमें चौड़ाई में थोड़ा सा ज़्यादा रखना होता है आगे की तरफ। तो देखिए पहले हम इसे डबल फोल्ड करके सेम उसी तरीके से रख देंगे। तो ये सामने वाला खुला वाला हिस्सा है और उस तरफ वाला हिस्सा बंद वाला हिस्सा है। अब हम क्या करेंगे, बीच वाले हिस्से से हम एक्स्ट्रा फैब्रिक लेंगे। तो यहाँ से यहाँ तक हम जो है आठ इंच पे मार्क कर देंगे, बिल्कुल सीधा मार्क हमें कर देना है। तो ये हमारा जो फैब्रिक है वो एक्स्ट्रा रहेगा जिसमें हम प्लेट्स को डालेंगे। तो इसे हम यहाँ से यहाँ तक सीधा कर देते हैं। इसके बाद में हम फ्रंट के नेक के लिए यहाँ पे लंबाई ले लेंगे। तो यहाँ से यहाँ तक मैंने जो है वो तीन इंच पे मार्क किया, आप साढ़े तीन इंच भी रख सकते हैं। इसे बराबर करेंगे और हल्का सा यहाँ पे राउंड शेप दे देंगे, यानी बोट नेक की तरह ये नेक दिखाई देगा। अब हम बैक वाला हिस्सा लेंगे जो हमने कटिंग किया था और उसे इस तरीके से हमें रखना है, यानी शोल्डर को शोल्डर के ऊपर से ही रखेंगे और जो हमारा नेक रहेगा वो हम उस तरफ कर देंगे जहाँ हमने एट इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक को रखा है। यहाँ पे हम बैक नेक की भी मार्किंग कर देते हैं, दो इंच मैंने रखा है और फिर इसे यहाँ गोलाई दे देंगे। इसके बाद में नेक हम कट कर लेंगे।
तो यहाँ पे बैक नेक की कटिंग हमने कर दी है। अब नेक को नेक के ऊपर ही रखेंगे और शोल्डर को हम यहाँ बाहर की तरफ निकालते हुए रखेंगे। देखिए इस तरीके से आपको यहाँ पे इसे रखना है। फ्रंट नेक जो हमने मार्क किया है इसकी भी कटिंग हम एक साथ में कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा फ्रंट नेक भी कट हो चुका है। अब हम इस तरीके से रखते हुए इसे पहले मार्क करेंगे, उसके बाद में हम इसकी कटिंग करेंगे। तो इस पैटर्न में जो है यहाँ पे बस ये अलग तरीका होता है जो कि हम ऊपर की तरफ से ही मार्क करके इसे कट करते हैं, इसलिए हमने यहाँ पे एक साथ में इसकी कटिंग नहीं की है। एक्स्ट्रा हमें आगे की तरफ ज़्यादा फैब्रिक की ज़रूरत होती है। तो जो हमने मार्किंग की है सेम उसी के ऊपर हम पहले कट कर देंगे। देखिए यहाँ पे मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से बैक वाला हटा देंगे और फ्रंट में हमें यहाँ पे जो है आगे की तरफ में ज़िप लगाना है। तो ये ज़िप मैंने ली है। ज़िप जो है आप पूरी लंबी भी रख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं छोटी सी ज़िप करके लगाऊंगी। तो ज़िप की लंबाई हम यहाँ पे टेन इंच तक रखेंगे और फिर इतना ही मार्क करके बाद में हम इसे कट कर देंगे। तो जितनी लंबी आपको ज़िप लगानी है उस हिसाब से आप मार्क करिए फैब्रिक के ऊपर, क्योंकि आगे की तरफ हम प्लेट्स डालेंगे। अब यहाँ पे हम कट लगा देंगे जितनी हमें लंबी ज़िप रखनी है। अब इसके अंदर हम मार्किंग कर देंगे, यानी जितनी प्लेट्स हमें इसके अंदर डालनी है तो एक एक इंच पे हम यहाँ पे निशान लगा के रख देंगे। इतना करने के बाद में जो बचा हुआ फैब्रिक है यहाँ पे हमारे पास एक मीटर तक बचा है, इसे हम डबल फोल्ड करेंगे और फिर दोबारा से फोल्ड करेंगे, यानी हमें फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रख लेना है लंबाई में। तो हमने यहाँ पे देखिए फोर फोल्ड करके फैब्रिक को रख दिया है। अब जो ये चौड़ाई वाला हिस्सा है यहाँ पे हम तीन इंच पे मार्क करेंगे और फिर यहाँ से क्रॉस में निशान लगाएंगे, यानी स्लीव्स की हमें यहाँ से कटिंग कर लेनी है। तो ऐसे निशान लगाने के बाद में हम इसकी कटिंग करेंगे, उसके बाद लंबाई ले लेंगे। तो हमारी स्लीव्स की टोटल लंबाई जो है वो ट्वेंटी फोर इंच है, लेकिन हम एक इंच एक्स्ट्रा रखेंगे क्योंकि हम इसके अंदर इलास्टिक भी लगा रहे हैं और फोल्डिंग के लिए भी कपड़े की ज़रूरत है। तो आप स्लीव्स को अपने हिसाब से बनाइए। यहाँ पे मैंने ट्वेंटी फाइव इंच पे मार्क कर दिया है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट करके निकाल देंगे और इतना करने के बाद में हम यहाँ पे हल्का सा शेप देंगे, बहुत ज़्यादा इसमें शेप नहीं देना है। तो जो हमने निशान लगाया है इसकी अब हम यहाँ पे कटिंग कर लेंगे। इसके बाद में यहाँ से भी हम हल्का सा शेप दे देंगे। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो सीधा भी इसे रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे थोड़ा बराबर कर देती हूँ। उसके बाद में हमें जो इलास्टिक लगानी है उस हिसाब से हमें जो है इसके अंदर निशान भी लगाना होगा। और मैं आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ Abaya का आर्म होल, देखिए इसके बराबर ये रहना चाहिए।
तो ये यहाँ से यहाँ तक देखिए एकदम बराबर है। तो इसके बाद हम यहाँ पे आगे की तरफ निशान लगाएंगे जहाँ से हमें इलास्टिक लगानी है। तो यहाँ से यहाँ तक आप 4 इंच भी रख सकते हैं, मैंने यहाँ पे 5 इंच पे निशान लगाया है। तो यहीं पे हम जो है इलास्टिक को लगाएंगे। तो हम यहाँ पे कट लगा देते हैं ताकि हमें आसानी हो जाए बाद में। तो सबसे पहले हम Abaya के अंदर जो है ज़िप को लगाएंगे। तो यहाँ पे हम इसका फ्रंट वाला हिस्सा ले लेते हैं। तो देखिए ये जो हिस्सा मैंने कट किया था ज़िप लगाने के लिए, और ज़िप को भी हम उसी हिसाब से कट करेंगे। मैंने यहाँ पे ज़िप को कट कर लिया है और साथ ही मैंने एक स्ट्रिप भी कट करी है। इसकी चौड़ाई 3 इंच है। अब हम क्या करेंगे, एक तरफ से इसको हम इस तरीके से फोल्ड करके Silai लगा देंगे। तो एक तरफ देखिए मैंने इसके ऊपर Silai लगा दी है और दूसरी तरफ वाला जो इसका फैब्रिक का हिस्सा है उस पर Silai लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इस स्ट्रिप को भी हम सेंटर से हाफ फोल्ड करेंगे और जितना हमने Abaya के अंदर फ्रंट नेक की तरफ कट लगाया है उतना निशान लगा के हम यहाँ पे जो है बीच में से कट कर देंगे। तो इस स्ट्रिप को जो है हमें अटैच करना है Abaya में। तो बिल्कुल यहाँ सेंटर में रखते हुए हम यहाँ पे पहले पिन लगा देंगे, उसके बाद में साइड साइड से Silai लगाते हुए इस स्ट्रिप को हम इसके अंदर अटैच करेंगे। तो ज़िप को आप अपने तरीके से भी लगा सकते हैं, अगर आप किसी और तरीके से लगाना चाहते हैं या फिर इनविजिबल ज़िप लगाना चाहते हैं तो वो भी आप लगा सकते हैं। ज़िप लगाने का अलग-अलग तरीका होता है, तो जो मेथड आपको ईजी लगे आप उस तरीके से लगा सकते हैं। मैंने और भी Abaya की वीडियो जो है अपलोड की अपने चैनल पे, आप लोग ज़रूर देखिएगा। फ्रंट ओपन Abaya की वीडियो भी है, फ्रिल Abaya की वीडियो भी है और प्लेटेड Abaya की वीडियो भी मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगी। वीडियो मेरा पसंद है तो उसे लाइक ज़रूर करें और चैनल पे पहली बार आए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपको मेरे चैनल पे हर तरह के Abaya, Hijab और Scarf वगैरह की वीडियो मिलती रहेगी इंशाल्लाह। तो यहाँ पे मैंने इस स्ट्रिप को अटैच कर दिया है, बीच में से हम हल्का सा कट लगा देंगे। इसके बाद में इस स्ट्रिप को हमें टर्न कर देना है। तो यहाँ पे स्ट्रिप को देखिए मैंने टर्न किया है। अब यहाँ पे हम जो है ज़िप को बीच में रखेंगे और ज़िप खोलने के बाद में यहाँ से हम Silai लगाना स्टार्ट करेंगे। बहुत ज़्यादा किनारे पर से हमें इसमें Silai नहीं लगानी है, बल्कि एक पैर की दूरी पर से हम इसके अंदर Silai लगा के ज़िप को अटैच करेंगे।
तो यहाँ पे देखिए ज़िप हमारी लग चुकी है। तो इतना करने के बाद में ये जो हमारे ज़िप के पीछे वाला हिस्सा है एक्स्ट्रा जो हमने यहाँ पे कट किया था, यहीं से हम जो है एक्स्ट्रा फैब्रिक को फोल्ड करके एक Silai लगा देंगे। अब हमें नेक के अंदर प्लेट्स डालनी है, जो हमने मार्किंग की थी इसको थोड़ा सा हम डार्क कर देंगे और यहीं सामने से ही हम प्लेट्स बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ से यहाँ तक हमें यहाँ से हल्का सा ज़िप को कवर करना है लेफ़्ट साइड में और फिर हम यहाँ पे पिन लगा देंगे। तो इसके अंदर जितनी प्लेट्स हम बना सकते हैं उतनी प्लेट्स हम आगे की तरफ रखेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे प्लेट्स बनाते बनाते हमारी जो नेक की चौड़ाई है वो सिक्स इंच तक कंप्लीट करनी है। तो यहाँ पे हमारी जो है वो तीन प्लेट बन चुकी है। दूसरी तरफ भी हम तीन प्लेट्स ही और बनाएंगे तो हमारा जो ये नेक है वो कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन उससे पहले हम जो है दोबारा से इस पर निशान लगा देंगे ताकि प्लेट्स की जो चौड़ाई है वो बिल्कुल इक्वल रहे। तो एक एक इंच पे हम यहाँ पे निशान लगा रहे हैं, सेम उसी तरीके से जैसे हमने यहाँ पे प्लेट्स को बनाया था। और हमें ये आगे वाला प्लेट जो है वो एक के ऊपर एक नहीं चढ़ाना है, बल्कि हल्का सा हम गैप छोड़ेंगे क्योंकि हमने यहाँ पे ज़िप लगाई है। इसके बाद में हमें जो है यहाँ पे पाइपिंग लगानी, लेकिन वो हम बाद में लगाएंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे नेक को देखिए इस तरीके से बनाया कि इसकी चौड़ाई जो है वो छः इंच तक हो गई है, इससे ज़्यादा चौड़ा नहीं रहना चाहिए। तो हम जो है प्लेट्स को इस हिसाब से एडजस्ट करते हैं इसके अंदर। इसके बाद में हम जो है इसके अंदर एक Silai लगा देंगे ताकि सारी पिन हम इसमें निकाल दें। तो प्लेट्स के ऊपर आपको बराबर से बिठाते हुए ही जो है Silai लगानी है और बाद में जो है इसे आयरन कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसके ऊपर Silai लगा दी है। अब हम बैक वाला हिस्सा लेंगे, इसके ऊपर रखेंगे और दोनों शोल्डर को हमें सबसे पहले जॉइंट कर लेना आपस में। तो यहाँ पे हमने जो है एक शोल्डर पहले जॉइंट कर लिया है, दूसरा शोल्डर भी हमारा जॉइंट हो चुका है। इसे मैं आपको टर्न करके सीधा करके दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे हमारा जो है वो नेक का प्लेट्स कंप्लीट हो गया है। बाद में हम इसके अंदर जो है वो पाइपिंग लगा देंगे। सबसे पहले हम स्लीव्स को रेडी करते हैं। तो यहाँ पे मैंने स्लीव्स ले लिया है। अब हम यहाँ पे निशान लगा के जो है इसके अंदर इलास्टिक लगाएंगे। तो एक स्लीव्स को सबसे पहले मैं आपको बना के बता देती हूँ। तो यहाँ पे देखिए सामने वाला हिस्सा है स्लीव्स का, ये हमने जो मार्क किया था इलास्टिक लगाने के लिए।
तो ये आगे की तरफ से मैंने देखिए पाँच इंच तक छोड़ा है। अब ये सामने वाला जो हिस्सा रहेगा यहाँ से हमें जो है एक बार इसे पतला सा फोल्ड करके एक Silai लगानी है। तो simple Silai पहले हम एक बार लगाएंगे, उसके बाद हम दोबारा से फोल्ड करके इसके ऊपर Silai लगाएंगे। अगर आप एक साथ में डबल फोल्ड करके Silai लगा सकते हैं तो आप एक साथ में इसके ऊपर Silai लगा दीजिए, लेकिन यहाँ पे मुझे बहुत ज़्यादा बारीक Silai चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पे पहले सिंगल फोल्ड करके एक Silai लगाया है। अब इसे मैं दोबारा से फोल्ड करूँगी और फिर एक और Silai इसके ऊपर लगाऊँगी। तो यहाँ पे हमारी देखिए डबल Silai भी हो चुकी है एक स्लीव्स के ऊपर। अब हम दोबारा से इसे निशान लगा देते हैं जहाँ पे हमें इलास्टिक को लगाना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इलास्टिक ली है। अब ये इलास्टिक जो है हमारी कलाई की गोलाई के हिसाब से हम लेंगे। तो जितनी भी आपकी कलाई की गोलाई है उस हिसाब से थोड़ा सा हाफ इंच एक्स्ट्रा लीजिए ताकि Silai के लिए भी वो चला जाए। तो यहाँ से यहाँ तक मैंने दस इंच ले लिया है, मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही रखा है क्योंकि नौ इंच में मेरा हो जाएगा। तो डबल करके इसे हम कट कर देंगे दो स्लीव्स के हिसाब से। यहाँ पे मैंने इलास्टिक को निकाल दिया है। अब एक हिस्से पे हम यहाँ पे इलास्टिक को पहले जो है पक्का कर देंगे, फिर दोबारा से दूसरे वाले हिस्से पर भी हमें इसे पक्का कर देना है। तो इससे क्या होता है, हमें अंदाज़ा चल जाता है कि हमारी इलास्टिक की टोटल जो लंबाई है वो कितनी है, हमारा फैब्रिक कितना एक्स्ट्रा है इसके अंदर। तो यहाँ दूसरी तरफ से भी हम इसे Silai लगा के पक्का कर देंगे। अब इलास्टिक को हमें खींचते चले जाना है और इस तरह इस पर Silai लगाना है और साथ में देखना भी है कपड़ा अगर ज़्यादा एक्स्ट्रा है इसके अंदर तो हम हल्का हल्का जो है कपड़े के अंदर भी थोड़े थोड़े से प्लेट्स डालने शुरू कर देंगे। देखिए इस तरीके से, क्योंकि हमारी इलास्टिक के हिसाब से हमारा फैब्रिक थोड़ा सा ज़्यादा है तो हम हल्का हल्का सा जो है इसके अंदर भी फैब्रिक को बीच बीच में करते जाएंगे ताकि हमारी जो प्लेट्स है वो और ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे। और फिर हम इसके ऊपर एक Silai लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए Silai हमारी लग चुकी है और बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह हमारी ये स्लीव्स बन के रेडी हुई है। देखिए पहनने के बाद में ये इस तरीके से दिखाई देगी। तो ये आगे वाला हिस्सा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा छोड़ सकते हैं। जैसे मैंने पाँच इंच रखा है, आप चार इंच भी रख सकते हैं, तीन इंच भी रख सकते हैं। तो यहाँ पे दोनों स्लीव्स को मैंने पहले रेडी कर दिया है बना के। तो इन स्लीव्स को हम Abaya में जो है वो अटैच कर देंगे, लेकिन उससे पहले हम नेक कंप्लीट करेंगे। तो नेक में पाइपिंग लगाने के लिए हम एक्स्ट्रा फैब्रिक लेंगे और उसे इस तरह क्रॉस करके कट कर देंगे। तो यहाँ पे पाइपिंग की चौड़ाई हम 1.7 इंच तक रख रहे हैं। तो यहाँ पे डबल करके हमने फैब्रिक को देखिए रखा है। अब हम जो है इसकी कटिंग कर देंगे।
पाइपिंग को इस तरह क्रॉस में करके जॉइंट करेंगे तो हमारी पाइपिंग देखिए इस तरह लंबी हो जाएगी। अब हमें जो है इसे नेक में अटैच करना है। तो पहले हम हमारे Abaya को इस तरह उल्टा करके रखेंगे और पाइपिंग को यहाँ पे बिल्कुल किनारे पे रखेंगे और इस तरह फोल्ड करेंगे। लेकिन उससे पहले हम इसे सीधा कर देंगे कट करके। इस तरह फोल्ड करेंगे और फिर यहीं से हम Silai लगाना स्टार्ट करेंगे। देखिए यहाँ पे ऐसे लगा के हमें इसे बाद में टर्न करना होगा। तो सेम यहीं से हम जो है वो Silai लगाना इसमें स्टार्ट करेंगे। तो पूरे नेक में जो है हमें पाइपिंग को इस तरीके से लगा देना है। बहुत ज़्यादा किनारी पर से हम Silai नहीं लगाएंगे, हम एक पैर की दूरी पर से इस पर Silai लगाएंगे। उसके बाद में यहाँ दोनों शोल्डर के पास से हल्का हल्का कट कर देंगे और फिर इसे हम जो है टर्न करेंगे। देखिए इस तरीके से इसे डबल फोल्ड करेंगे और फिर गोलाई से हम इसके ऊपर Silai लगाएंगे। इसे बहुत ज़्यादा खींचना नहीं है, बस हल्का हल्का सा हम इस तरह घुमाते चले जाएंगे और डबल फोल्ड करते हुए Silai लगा के इस नेक को कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे हमारा नेक देखिए बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हमें जो है इसके अंदर हमारी स्लीव्स को अटैच करना है। आप देख सकते हैं शोल्डर मैंने कैसे जॉइंट किया है और नेक हमारा बनने के बाद में कैसा दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे मैंने Abaya को देखिए इतना रेडी कर दिया है। तो यहाँ करीब से मैंने आपको दिखाया है, देखिए नेक बनने के बाद में और ये प्लेट्स कितनी खूबसूरत दिखाई दे रही है। तो इतना करने के बाद में अब हम स्लीव्स को लेंगे जो हमने रेडी करके रखा है। तो इस तरीके से हमें जो है स्लीव्स को इसमें अटैच करना है। इसे देखिए उल्टा करेंगे यहाँ पे और फिर यहाँ पे हम Silai लगा देंगे। दोनों स्लीव्स को हमें इसी तरीके से अटैच कर देना है हमारे Abaya में। स्लीव्स हमारी अटैच हो चुकी है। फाइनल Silai हम इसके ऊपर लगाएंगे। तो यहाँ पे हम एक इंच की दूरी पर से Silai लगाना स्टार्ट कर देंगे और दोनों तरफ हम फिटिंग की Silai इसके अंदर लगा देंगे। तो यहाँ साइड की Silai हमने लगा दी है। हम नीचे से फोल्ड करके इसके अंदर Silai लगाएंगे। तो यहाँ पे हमारा Abaya जो है बिल्कुल रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं।
तो इस तरह का अगर आप simple Abaya बनाना चाहते हैं, प्लेटेड जो है नेक के पास से बनता है, तो ये बहुत ही जल्दी और आसानी से तैयार हो जाता है। और ये Silai आप देखिए जो मैंने डबल करके Silai लगाई थी, बहुत ही बारीक मैंने यहाँ पे Silai लगाई है। तो आप लोग भी इस Abaya को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और नीचे से जो है आप पीको भी करा सकते हैं, पर मैंने डबल फोल्ड करके Silai लगाया है। तो पहनने के बाद में आप इसका लुक देख सकते हैं, simple लेकिन बहुत ही प्यारा लग रहा है और ये बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल भी है। और आप देख सकते हैं मैंने जो है चार मीटर से कम ही कपड़े में इसे बनाया है। मेरे पास थोड़ा सा फैब्रिक बच भी गया है, जिससे मैं जो है इसकी नोज़ पीस भी इंशाल्लाह रेडी कर दूँगी। तो आप लोगों को आज की Abaya की डिज़ाइन कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को आप लोग शेयर करिए और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलते हैं इसी तरह की एक और नई वीडियो में नया Abaya के साथ। जब तक के लिए दुआ में याद रखें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।